नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का अपना चैनल 24 studywala पर स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों को SSC ghatna chakra GS के इस बुक में भारतीय राज्य व्यवस्था का जो ये टॉपिक था विविध, उस टॉपिक को पढ़ाऊंगा। इसके पहले के जितने भी टॉपिक हैं सारे टॉपिक को पढ़ा दिया गया है। जो विद्यार्थी उन वीडियो को नहीं देखे हैं वे हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का टॉपिक विविध। विविध में जो पहला क्वेश्चन है दोस्तों वह है, राष्ट्र संघ का गठन किस युद्ध के अंत में किया गया था? तो ये हुआ था प्रथम विश्व युद्ध, मतलब विश्व युद्ध प्रथम के बाद इसका राष्ट्र संघ का गठन किया गया। इसके बारे में देख लेते हैं। प्रथम विश्व युद्ध जो है 1914 से 1918 तक चला। युद्ध के तत्काल बाद सभी देश शांति चाह रखते थे। इस हेतु शांति प्रिय देशों ने मिलकर एक ऐसे संघ के गठन का निश्चय किया जो विश्व स्तर पर शांति कायम रख सके। इसके लिए राष्ट्र संघ यानी लीग ऑफ नेशन का गठन किया गया। इसकी स्थापना जो है 10 जनवरी 1920 को की गई। अतः राष्ट्र संघ का गठन जो है प्रथम विश्व युद्ध के अंत में किया गया। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ कब अस्तित्व में आया था? तो संयुक्त राष्ट्र संघ जो है वह 1945 को अस्तित्व में आया था। इसके बारे में देखते हैं तो सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में अप्रैल से जून 1945 तक चले सम्मेलन में संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर को अंतिम रूप से अंतिम रूप दिया गया और 26 जनवरी 1945 को 50 राष्ट्रों ने इस पर हस्ताक्षर किए। पोलैंड इस सम्मेलन में उपस्थित नहीं हुआ था तथा बाद में इक्यानवे सदस्य के रूप में उसने इस पर हस्ताक्षर किया। इक्यानवे सदस्य के रूप में इस पर हस्ताक्षर किया। यह चार्टर जो है 24 अक्टूबर 1945 से प्रभावी हुआ। इसी कारण 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस मनाया जाता है। तो 24 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के पांच अस्थायी सदस्य कौन-कौन हैं? तो पांच अस्थायी सदस्य यहाँ पे देखिए, हम लोग यहाँ पे आंसर देखते हैं। तो यहाँ पे आंसर में पांच जो सदस्य हैं वह हैं संयुक्त राज्य अमेरिका, ब्रिटेन, रूस, फ्रांस एवं चीन। ये पांच जो हैं ये संयुक्त राष्ट्र के अस्थायी सदस्य हैं। अब इसको याद कैसे करेंगे तो इसके लिए ट्रिक याद कीजिएगा, फ्रेका। क्या लिखेंगे? फ्रेका। इसको देखिए फ्रेका से कैसे याद कर लेंगे, ये देखिए एफ से आपका हो जाएगा फ्रांस, आर से हो जाएगा रूस, ई से हो जाएगा इंग्लैंड या ग्रेटर ब्रिटेन कहते हैं इसको, सी से हो जाएगा चाइना और ए से हो जाएगा अमेरिका। तो ये पांच देश हैं, आप इसको फ्रेका से याद कर सकते हैं, F R E A C A, फ्रेका। तो ये जो होते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ के अस्थायी सदस्य होते हैं, ये पांच सदस्य होते हैं। और इसके अलावा दस जो होते हैं अस्थायी सदस्य देश होते हैं जिनका कार्यकाल दो वर्ष के लिए होता है। इसमें भारत भी कई बार अस्थायी सदस्य के रूप में चयनित हो चुका है, ठीक है। तो टोटल अगर संयुक्त राष्ट्र परिषद की बात की जाए तो कुल पाँच सदस्य होते हैं, जिसमें सॉरी पंद्रह सदस्य होते हैं, जिसमें से पाँच सदस्य अस्थायी होते हैं और दस सदस्य अस्थायी होते हैं। ये दो साल के कार्यकाल के लिए इन लोगों का महासभा में जो संयुक्त राष्ट्र महासभा है उसके लिए चुने जाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा काउंसिल के अस्थायी सदस्यों की संख्या कितनी है? तभी जस्ट हम लोग ऊपर देखें कितनी है, पाँच है। कितनी है? पाँच हो जाएगी। 2020 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार निम्न में से कौन सा देश जो है संयुक्त परिषद का अस्थायी सदस्य है? अस्थायी सदस्य देखेंगे तो कौन हो जाएगा? तो चाइना हो जाएगा इसमें, ठीक है। आगे निम्नलिखित में से कौन सा देश जो है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य नहीं है? तो अस्थायी सदस्य कौन सा नहीं है? तो वो हो जाएगा भारत। भारत आपका अस्थायी सदस्य नहीं है। निम्न में से किस देश के पास संयुक्त राष्ट्र में वीटो पावर है? तो वीटो पावर उसके पास होता है जो वहाँ का अस्थायी सदस्य होता है, मतलब संयुक्त राष्ट्र का अस्थायी सदस्य। तो एक कौन है संयुक्त राष्ट्र का अस्थायी सदस्य? वो चाइना है, तो इसीलिए इसके पास वीटो पावर हो जाएगा। आगे देखते हैं इसमें आगे है सुरक्षा परिषद संयुक्त राष्ट्र का मुख्य अंग है। सुरक्षा परिषद में पांच अस्थायी सदस्य, पांच अस्थायी और दस जो होते हैं अस्थायी सदस्य होते हैं। पांच अस्थायी सदस्य जिसमें अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन है। इसमें कोई अस्थायी सदस्य किसी निर्णय से सहमत नहीं है तो अपने वीटो का अधिकार का उपयोग कर सकता है। आगे है, संयुक्त राष्ट्र संघ में निम्नलिखित में से कौन सा काम काज की भाषाएं नहीं है? तो कौन से काम काज की भाषाएं नहीं होती? तो उसमें जापानी जो है आपका काम काज की भाषाएं नहीं है। इसमें देख लेते कौन कौन भाषाएं होती हैं। तो टोटल छः भाषाएं हैं, जिसमें से आप देखेंगे, देखिए रूसी होता है, अरबी होता है, चीनी होता है, अंग्रेजी होता है, फ्रेंच होता है और स्पेनिश होता है, ठीक है। इसमें से जो ज़्यादातर जो भाषाएं जो होती हैं संयुक्त राष्ट्र संघ में कार्य करने वाली केवल दो ही भाषाएं मेनली होती हैं, जो होती हैं अंग्रेज और फ्रेंच। कौन होती है? अंग्रेजी और फ्रेंच। यही दो भाषाएं जो होती हैं इसमें यह काम किया जाता है संयुक्त राष्ट्र संघ में, ठीक है। लेकिन जो मान्यता प्राप्त भाषाएं हैं टोटल छः हैं। कौन कौन है? रूसी है, अरबी है, चीनी है, अंग्रेजी है, फ्रेंच है और स्पेनिश है, ठीक है। अगला, दिसंबर 2020 तक जान प्राप्त जानकारी के अनुसार संयुक्त राष्ट्र संघ की आधिकारिक भाषाओं की संख्या कितनी है? तो छः हो जाएगी। विश्व में कुल देशों की संख्या कितनी है? तो टोटल एक सौ पंचानवे देश हैं विश्व में। इसके बारे में देखेंगे तो वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के आधिकारिक सदस्य एक सौ तिरानवे है। एक सौ तिरानवां सदस्य जो है दक्षिणी सूडान है। एक सौ तिरानवे सदस्यों में फिलिस्तीन या वेटिकन या होली सी गैर सदस्य पर्यवेक्षक के रूप में कार्य करने वाले और ताइवान जो जिसकी पहचान उन्नीस सौ इकहत्तर के बाद संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा खारिज कर दी गई, और कोसोवो जो संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य नहीं है लेकिन संयुक्त राष्ट्र के अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक के कार्यों में सक्रिय भाग लेता है।
और शामिल, लेकिन शामिल नहीं है। अतः जब निकटतम उत्तर देखेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ पंचानवे ही हो पाएगा इसमें, क्योंकि एक सौ तिरानवे तो संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य ही हैं। उसके अलावा जो कोसोवो हो जाएगा और ताइवान हो गया, इनको दोनों को और जोड़ लेते हैं इसमें, टोटल एक सौ पंचानवे देश हो जाएंगे, ठीक है। संविधान का निर्माण करने वाला प्रथम देश कौन है? तो वो प्रथम देश जो है यूएसए है। कौन सा देश है? यूएसए है। इसके बारे में देख लेते हैं। तो संविधान का निर्माण यानी लिखित जो है वह करने वाला प्रथम देश जो है संयुक्त राज्य अमेरिका है। ये विश्व का सबसे छोटा लिखित संविधान है। इसमें केवल कितने अनुच्छेद हैं? केवल सात ही अनुच्छेद ही हैं, ठीक है। कितने? सात अनुच्छेद हो जाएंगे। सेना द्वारा प्रशासन और न्यायपालिका को अपने नियंत्रण में लेने के बाद लागू कायदे कानून को कहते हैं, तो क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं मार्शल लॉ। क्या कहते हैं? Martial law. विशेष परिस्थितियों में जब किसी देश की न्याय व्यवस्था और प्रशासन की सेवा अपने हाथ में ले लेती है, तब सेना के जो नियम लागू होते हैं उसे सैनिक कानून या मार्शल लॉ कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, नागरिक अधिकार आंदोलन किस वर्ष शुरू हुआ था? तो शुरू हुआ था उन्नीस सौ पचपन में। कब शुरू हुआ था? उन्नीस सौ पचपन में। बीसवीं सदी के उत्तरार्ध में वर्ष उन्नीस सौ पचपन से उन्नीस सौ अड़सठ के बीच अमेरिका में नस्लीय, लैंगिक और कानूनी समानता को लक्ष्य में रखकर एक आंदोलन चलाया गया, जिसे नागरिक अधिकार आंदोलन की संज्ञा दी गई। अगला, कौन सा सरकार जो है महिलाओं और पुरुषों को समान अधिकार और अवसर देने में विश्वास रखती है? तो ऐसे सरकार जो होती है वो लोकतांत्रिक सरकार होती है। कैसे होती है लोकतांत्रिक सरकार? ऑप्शन में कोई नहीं ऐसा मिला है तो ये सारे ऑप्शन गलत हो जाएंगे। देखिए इसलिए यहाँ पे स्टार भी लगा है, इसके बारे में आगे देख भी लेते हैं। तो लोकतांत्रिक सरकार जो होती है महिलाओं और पुरुषों को समान अधिकार और अवसर देने में विश्वास रखती है, जबकि नारीवादी सरकार जो होती है पुरुषों पर स्त्रियों की वरीयता प्रदान कर विषमता पे बल देती है। अगला, अहस्तक्षेप नीति का अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ होता है कई प्रतिबंधों का हट जाना। क्या होता है? कुछ प्रतिबंधों का हट जाना। अहस्तक्षेप नीति का अर्थ कुछ प्रतिबंधों का हट जाना। एडम स्मिथ ने प्रकृतिवादियों द्वारा प्रदत्त रोको मत जाने दो यानी लेजेस फेयर यानी लेसेस पैसर के नारे को स्लोगन में लिपटी हुई अहस्तक्षेप की नीति को बिना शर्त समर्थन देते हुए स्वतंत्र व्यापार की जबरदस्त हिमायत की। अगला है, स्विस संघीय सभा के दो चैम्बरों को क्या कहते हैं? तो दो चैम्बरों को जो कहते हैं, यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिखा है क्या कहते हैं, राष्ट्रीय परिषद और राज्यसभा। क्या कहते हैं? राष्ट्रीय परिषद और राज्यसभा, जिसमें इंग्लिश में कहेंगे नेशनल काउंसिल और काउंसिल ऑफ स्टेट। राष्ट्रीय परिषद यानी नेशनल काउंसिल और राज्यसभा यानी काउंसिल ऑफ स्टेट स्विस संघीय सभा के दो चैम्बर हैं। संघीय सभा, संघीय परिषद संघीय न्यायाधीश और संघीय सेवा के मुख्य सेनापति को निर्वाचित करती है। निम्नलिखित में से किससे मौलिक कर्तव्य को अपनाया गया है? तो ये अपनाया गया है यूएसएसआर के संविधान से। इसका पूर्ण नाम होता है यूएसएसआर, इसे सोवियत संघ कहते हैं। इसका पूर्ण नाम होता है सोवियत समाजवादी गणतंत्र संघों का संघ, मतलब union of Soviet socialist republics.
यह यूरेशिया के बड़े भूभाग पर विस्तृत है, एक देश है और वर्ष 1922 से इक्यानवे तक अस्तित्व में रहा। इस देश ने भौ इस देश ने मौलिक कर्तव्य को इस देश से मौलिक कर्तव्य को अपने संविधान में सर्वप्रथम स्थान दिया गया। भारत ने मौलिक कर्तव्य को यूएसएसआर के संविधान से प्रेरित होकर अपनाया था। किसी हितबंध हितबद्ध गुटबद्ध गुट का सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या होता है? तो वह होता है कि अपनी पसंद के अनुसार सरकारी नीतियों में परिवर्तन। दबाव और समूह हित समूह लोगों की इच्छाओं आकांक्षाओं को एकीकृत कर उनके मांगों को आकृति प्रदान करते हैं। इनका मांगों के व्यवस्थाओं के सम्मुख पेश करना प्रमुख उद्देश्य और अपने पसंद के अनुसार सरकारी नीतियों में परिवर्तन लाना होता है। किस देश में फांसीवाद का राजनीतिक सिद्धांत शुरू हुआ? तो किस देश में शुरू हुआ? तो ये शुरू हुआ है इटली में। कहाँ पे? इटली में। फांसीवाद या फासिज्म इटली के मुसोलिनी द्वारा संगठित राजनीतिक आंदोलन था जो इटली में वर्ष 1919 में प्रारंभ हुआ। आगे देखते हैं दोस्तों, आगे है आपका निम्नलिखित में से कौन जो है प्रथागत कानून का समर्थन करता है? तो वह है रीची। कौन करता है? रीची करता है। निम्नलिखित में से कौन सा देश जो है इच्छा मृत्यु को कानूनी बनाने वाला विश्व का प्रथम देश बना? तो वह है नीदरलैंड। कौन सा देश हो जाएगा? नीदरलैंड। मेडिकल साइंस में इच्छा मृत्यु यानी किसी की मदद से आत्महत्या, सहज मृत्यु या बिना कष्ट के मरने की व्यापक अर्थ है। इसमें 2002 में नीदरलैंड इच्छा मृत्यु को वैधानिक दर्जा प्रदान करने वाला प्रथम देश बन गया। नौकरशाही के सिद्धांत के संस्थापक जनक कौन थे? तो इसके जनक थे मैक्स वेबर। कौन थे? Max Weber. किसी संस्था, किसी बड़ी संस्था या सरकार के परिचालन के लिए नीति निर्माण करने वाले प्रशासकीय समूह को समग्र रूप से अफसरशाही या ब्यूरोक्रेसी या नौकरशाही कहते हैं। प्रशा लोक प्रशासन और समाजशास्त्र के विख्यात लेखक मैक्स वेबर को नौकरशाही के सिद्धांतों का संस्थापक या जनक माना जाता है। वेस्टमिंस्टर संसदीय प्रणाली को में विकसित किया गया। कहाँ पे विकसित किया गया था? तो यूके में विकसित किया गया था। कहाँ पे? यूके में। वेस्टमिंस्टर संसदीय प्रणाली को यूनाइटेड किंगडम में सर्वप्रथम शुरू किया गया था। यूनाइटेड किंगडम के संसद भवन का नाम वेस्टमिंस्टर पैलेस है। इसमें संसदीय प्रणाली की जननी मानी जाती है। अगला क्वेश्चन है, आधिकारिक तौर पे श्रीलंका का पारंपरिक नाम क्या है? तो श्रीलंका का पारंपरिक नाम जो होता है वो उसका नाम है Democratic Socialist Republic of Sri Lanka. आगे है, चीन की संसदीय, चीन की राष्ट्रीय संसदीय निकाय को नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? तो नेशनल पीपुल्स कांग्रेस के नाम से जाना जाता है चीन के संसदीय निकाय को। यहाँ पे देखिए, चीन जो है दुनिया की सबसे बड़ी संसद है। चीन की संसद को नेशनल पीपुल कांग्रेस के नाम से जाना जाता है। निम्नलिखित में से अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश में किस देश में दुनिया की सबसे बड़ी संसद है, तभी जस्ट ऊपर हम लोग देखें कि कहाँ पे, चाइना में। निम्नलिखित में से कौन जो है चीन गणराज्य के पहले राष्ट्रपति थे? तो ये राष्ट्रपति थे, पहले राष्ट्रपति ये थे युआन सिकई। कौन थे? युआन सिकई थे। कौन थे? युआन सिकई थे। युआन सिकई जो है चीनी गणराज्य के पहले राष्ट्रपति थे और इसे वर्ष 1913 से 16 तक राष्ट्रपति रहे। कौन? युआन सिकई। किस देश का संविधान विश्व के किसी भी सार्वभौम देश का सबसे बड़ा लिखित संविधान है? तो सबसे बड़ा लिखित संविधान ये किसका है? अपना देश भारत का। ये तो सबको पता ही होगा, तो ये भारत हो जाएगा। इसमें देखिए भारत का संविधान जो है विश्व के किसी भी सार्वभौम देश में सबसे बड़ा लिखित संविधान है। भारतीय मूल के संविधान में 22 भाग तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद 8 अनुसूचियां थीं, जबकि वर्तमान में भारतीय संविधान के अनुसूचियों की संख्या 8 से बढ़कर 12 हो गई है। आगे देखते हैं दोस्तों, विश्व का सबसे विस्तृत लिखित संविधान किसका है? मतलब सबसे बड़ा संविधान किसका है विश्व में? तो वह है भारत का। किसका हो जाएगा? भारत का। अगला क्वेश्चन है, किस देश का संविधान जो है विश्व में सबसे लंबा है? तो ये किसका हो जाएगा? भारत का। जस्ट ऊपर हम लोग देखे भी हैं। आगे है, कौन सा देश जो है दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है? तो कौन सा देश हो जाएगा? भारत हो जाएगा। भारत जो है विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश माना जाता है। विश्व का सबसे लंबा लिखित संविधान किसका? भारत का ही है। निम्नलिखित में से किस देश में, किस देश के पास प्रलिखित संविधान नहीं है? तो किसके पास नहीं है? तो वह है ब्रिटेन। ब्रिटेन के पास लिखित संविधान नहीं है। ठीक है, ब्रिटिश संसद को संसदों की जननी कहा जाता है। ब्रिटेन में परंपराओं के अनुरूप आवश्यक कानून बनाए, बनाते हुए प्रशासनिक व्यवस्था का संचालन किया जाता है, क्योंकि ब्रिटेन में लिखित संविधान का अस्तित्व नहीं है। निम्नलिखित में से कौन किसी लोकतांत्रिक देश की सबसे बड़ी महत्वपूर्ण राजनीतिक संस्था है? तो कौन है? तो वह है संसद। कौन है? संसद हो जाएगी। आगे है, किसी लोकतांत्रिक देश की सबसे महत्वपूर्ण जो राजनीतिक संस्था जो होती है वो संसद या व्यवस्थापिका व्यवस्थापिका या विधानमंडल है। जैसा कि गार्नर ने कहा है कि राज्य की इच्छा जिन अवयवों द्वारा प्रकट होती है उसमें व्यवस्थापिका सभा का स्थान जो है निस्संदेह सर्वोच्च होता है। व्यवस्थापिका ही देश के लिए कानून बनाती है, बजट पारित करती है, कार्यपालिका पर नियंत्रण रखती है तथा संविधान में संशोधन करती है। अतः यह लोकतंत्र की सबसे प्रमुख राजनीतिक संस्था है। लोकतंत्र में सत्तारूढ़ दल किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? तो वह उत्तरदायी होते हैं लोगों के प्रति। किसके प्रति? लोगों के प्रति उत्तरदायी होते हैं। तो लोकतंत्र में सत्तारूढ़ जो दल के नेता होते हैं, जिस जो भी होते हैं, सत्तारूढ़ के दल होते हैं, लोगों के प्रति उत्तरदायी होते हैं। भारत में राजनीतिक सत्ता का प्रमुख स्रोत जो होती है जनता है, क्योंकि भारत का संविधान आरंभ होता है कि हम भारत के लोग किसके साथ ही स्टार्ट होता है। साथ ही भारत का लोकतांत्रिक राज्य है, अर्थात भारत में राजसत्ता जो है ये जनता में निहित है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जो कौन सा संक्षिप्त रूप आर ई पी का विस्तारित रूप है जो भारत के संविधान के पाठ में उपयोग किया जाता है? आर ई पी का फुल फॉर्म होता है रिपील्ड। क्या होता है? रिपील्ड। रिपील्ड होता है।
आर ई का विस्तारित रूप इसके बारे में देख लेते हैं। तो संक्षिप्त रूप आर ई पी का विस्तारित रूप रिपील्ड होता है। इस शब्द का भारत के संविधान के पाठ में उपयोग किया जाता है। इस विधि को, इसी विधि को हटा देना और पूर्व अवस्था में ला देना निरसन यानी रिपील कहलाता है। ठीक है, आगे है आपका किस प्रकार का निर्णय आमतौर पर लाभ हानि यानी सॉरी हानि लाभ का सावधानी पूर्वक हिसाब लगा किए जाते हैं, तो वह है युक्तिपरक। किसका हो जाएगा? युक्तिपरक हो जाएगा। युक्तिपरक निर्णय जो होता है समझदारी या तर्क के सिद्धांत पर कार्य करता है। युक्तिपरक निर्णय जो होता है आमतौर पर हानि लाभ का सावधानी पूर्वक हिसाब लगाकर किए जाते हैं। अगला है सत्ता संरचना का ऐसा रूप जिसमें सत्ता प्रभावी ढंग से व्यक्तियों परिवारों के एक गुट के कब्जे में होती है, तो क्या हो जाएगी? इसके बारे में देख लेते हैं। तो वह हो जाएगी कुलीन तंत्र। इसी ओलिगोक्रेसी कहते हैं। क्या कहते हैं? कुलीन तंत्र कहते हैं। कुलीन तंत्र शासन का एक ऐसा रूप है जिसमें सत्ता जो है या शक्ति जो है कुछ ही लोगों के हाथों में सीमित होती है। ऐसे लोग कुलीन कहलाते हैं। कुछ तंत्र में कुछ प्रमुख लोगों के पास ही सत्ता केंद्रित होती है, परंतु इस तंत्र में उत्तराधिकारी जैसी कोई आवश्यक शर्त नहीं होती। अतः कुलीन तंत्र सत्ता संरचना का एक ऐसा रूप है जिसकी सत्ता जो है प्रभावी ढंग से व्यक्तियों के परिवारों के एक गुट के रूप में होती है। आगे बांग्लादेश के राष्ट्रपति का आधिकारिक निवास सह कार्यालय कहा जाता है, तो कहा जाता है क्या? बंग भवन। क्या कहा कहा जाता है? बंग भवन कहा जाता है। बांग्लादेश के राष्ट्रपति का आधिकारिक निवास जो होता है यानी सह कार्यालय बंग भवन के नाम से जाना जाता है। भारत के पड़ोसी देश भूटान में किस प्रकार की सरकार है? तो सरकार है संवैधानिक राजशाही। क्या है? संवैधानिक राजशाही। भूटान का राज प्रमुख राजा अर्थात द्रुक ग्यालपो होता है, जो वर्तमान में जिसमें जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक हैं। हालांकि यह पद जो है वंशानुगत है, लेकिन भूटान के संसद जो संसद सोगडू द्वारा नियंत्रित है। राजा की कार्यकारी शक्ति जो होती है सोगडू के माध्यम से चुने हुए मंत्रिपरिषद में निहित होती है। मंत्रिपरिषद के सदस्यों का चुनाव जो है राजा करता है और इनका कार्यकाल जो होता है कितने वर्षों का था? पाँच वर्षों का। कितने वर्षों का? पाँच वर्षों का। म्यांमार का प्रमुख धर्म कौन सा है? तो प्रमुख धर्म देखेंगे म्यांमार का तो होता है बौद्ध धर्म। कौन सा धर्म हो जाएगा? बौद्ध धर्म है। म्यांमार एक बहुधार्मिक देश है, किंतु वहाँ की अधिकतर आबादी जो है बौद्ध धर्म की अनुयायी है, इसलिए म्यांमार का प्रमुख धर्म जो होता है बौद्ध धर्म को माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, किसका अभाव जो होता है लोकतंत्र से उसके कार्य संचालन को असंभव बनाती है? तो हो जाएगा राजनीतिक दल। कौन सा दल हो जाएगा? राजनीतिक दल। इसके बारे में देख लेते हैं। तो दलीय व्यवस्था यानी लोकतांत्रिक राजनीतिक व्यवस्था का अंग है दलीय व्यवस्था जो होती है, दलीय व्यवस्था के द्वारा लोकतांत्रिक राजनीतिक व्यवस्था व्यवस्थाओं द्वारा सत्ता का गठन और सरकार का संचालन किया जाता है। इसका अभाव जो है लोकतांत्रिक प्रणाली के कार्य संचालन को असंभव बना देता है। अधिकारी वर्ग करता है तो अधिकारी वर्ग क्या करता है? तो क्या करता है? प्रशासनिक और अर्ध न्यायिक और अर्ध विधायी कार्य करता है। आधिकारिक से तात्पर्य होता है प्रशासनिक पदों पर नियुक्त पदाधिकारियों से, अर्थात अस्थायी कार्यपालिका से। इसका प्रमुख कार्य जो होता है प्रशासनिक दायित्वों का निष्पादन करना। वर्तमान में बढ़ती हुई जटिलताओं के कारण से अर्ध न्यायिक और अर्ध विधायी कार्य भी सौंपे गए हैं। इस प्रकार यह वर्ग जो होता है प्रशासनिक, अर्ध न्यायिक और अर्ध विधायी कार्य करता है। अगला है राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन सही हो जाएगा? तो वह भारत का एक सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश होना चाहिए। इसके बारे में देख लेते हैं। तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति के लिए आवश्यक है कि उच्चतम न्यायालय का सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश हो। अध्यक्ष के अतिरिक्त मानवाधिकार आयोग के चार सदस्य होते हैं, जिनमें से एक सदस्य जो होता है उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश भूतपूर्व और वर्तमान, और एक सदस्य जो होता है उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश भूतपूर्व अथवा वर्तमान, और दो सदस्य जो होते हैं मानव अधिकारों के संबंधित विषयों का ज्ञान और व्यवहारिक अनुभव रखने वाले व्यक्ति होने चाहिए। उल्लेखनीय है कि वर्ष 2019 में मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे में संशोधन कर निम्न परिवर्तन किया गया। क्या क्या किया गया है? तो अध्यक्ष के रूप में उच्चतम न्यायालय का सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश या कोई अन्य न्यायाधीश नियुक्त हो सकता है। आगे देखते हैं इसमें दूसरा है, आयोग के गैर न्यायिक सदस्यों की संख्या दो से बढ़कर तीन कर दी गई है, जिसमें एक महिला भी होगी। आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल पाँच वर्ष से कम कर तीन वर्ष कर दिया गया है। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो की गई थी उन्नीस सौ तिरानवे में। कब? उन्नीस सौ तिरानवे में की गई है। इसमें देखिएगा इस उन्नीस सौ तिरानवे के तहत की गई है और इस आयोग को किसी जाति को पिछड़ा वर्ग की सूची में शामिल करने अथवा बाहर करने संबंधी शिकायतों का परीक्षण कर इस संबंध में केंद्र सरकार को सलाह देने का अधिकार है। उल्लेखनीय है कि एक सौ दोवां संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार अठारह द्वारा राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा प्रदान कर दिया गया है। अगला है, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग निम्नलिखित में से किस वर्ष में एक पृथक आयोग के रूप में अस्तित्व में आई थी? तो किसके रूप में आई थी? तो 2004 में। इसके बारे में देख लेते हैं। तो राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की स्थापना जो है अनुच्छेद 338 में संशोधित करके और संविधान के नवासीवें संशोधन अधिनियम 2003 के माध्यम से संविधान में एक नया अनुच्छेद 338 क अंतःस्थापित करके की गई थी। इस संशोधन द्वारा तत्कालिक राष्ट्रीय अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति आयोग को 19 फरवरी 2004 को दो पृथक आयोगों नामतः राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग और राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग में विभक्त किया गया था। आगे आपका भारत के संविधान का अनुच्छेद अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख करता है। तो दो सौ चौवालीस वन, कौन सा? दो सौ चौवालीस वन। भारत के संविधान का अनुच्छेद दो सौ चौवालीस वन जो होता है वह अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजाति के प्रशासन और नियंत्रण से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख करता है। पंचशील समझौते समझौता जो भारत और किस देश के बीच में हुआ था? ये हुआ था भारत और चीन के देश के बीच में। किसके किसके? भारत और चीन देश के बीच में हुआ था। पंचशील समझौता भारत और चीन के बीच में हुआ था। यह समझौता शांतिपूर्ण सह अस्तित्व के पांच सिद्धांतों पर आधारित था। यह समझौता उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। भारत ने अपने किस पड़ोसी देश में पंचशील समझौते पर हस्ताक्षर किए थे? तो वह देश था चीन। कौन सा देश हो जाएगा? चीन हो जाएगा। संविधान के निम्नलिखित में से किसके बारे में उपबंध नहीं है? तो वह है योजना आयोग के बारे में कोई भी उपबंध नहीं है। योजना आयोग जो होता है यह एक संविधानोत्तर मतलब संविधान से अलग एक संस्था होती है, क्योंकि इसका संविधान से में कोई उल्लेख नहीं है। जबकि वित्त आयोग अनुच्छेद 280 है, लोक सेवा आयोग जो है 315 है और चुनाव आयोग जो है 324 में। ये तीनों संवैधानिक संस्थाएं या निकाय हैं। उल्लेखनीय है कि 1 जनवरी 2015 को योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग नामक नई संस्था का गठन किया गया है, जो योजना आयोग के भांति एक संविधानोत्तर निकाय है। अगला है, भारतीय संविधान में कितने शब्दों से बना है? तो भारतीय संविधान जो है अस्सी हजार शब्दों से बना हुआ है। इसके बारे में देखते हैं तो भारतीय संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का निर्माण किया गया था। इसमें बाईस भाग तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद आठ अनुसूचियां थीं। वर्तमान में अनुसूचियों की संख्या बारह। और भारतीय संविधान की दुनिया का सबसे लंबा संविधान है, इसमें अस्सी हजार शब्दों से बना है। भारतीय संविधान में मूलतः कितने अनुच्छेद थे? तो मूलतः जो थे तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे। भारतीय संसद द्वारा भगोड़ा आर्थिक अपराधी अधिनियम कब पारित किया गया है? तो यह पारित जो है ये किया गया है 2018 में। ठीक है, भारतीय संसद द्वारा भगोड़ा आर्थिक अपराधी अधिनियम वर्ष 2018 में पारित किया गया। इस अधिनियम के अनुसार यदि कोई व्यक्ति के खिलाफ 100 करोड़ रुपए या अधिक के आर्थिक अपराधों में शामिल होने की गिरफ्तारी वारंट जारी किया गया है तो वह व्यक्ति जो होता मुकदमे से बचने के लिए देश छोड़कर फरार हो गया तो उसे भगोड़ा आर्थिक अपराधी माना जाएगा और ऐसा अपराध भारत में दंडनीय अभियोजन से बचने और सामना करने के लिए देश में आने से इनकार करता है और उसकी संपत्ति और गैर अपराध से अर्जित संसाधन को कुर्की की जा सकती है। अगला, जनवरी 2019 में भारतीय संविधान के अनुच्छेदों की संख्या कितनी है? कितनी है टोटल? तो 448 है। कितनी है? 448। जनवरी 2019 तक भारतीय संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, 22 भाग और 12 अनुसूचियां, परंतु गणना के दृष्टि से अनुच्छेदों की संख्या जो है 448 और भागों की संख्या कितनी हो गई है? 25 हो गई है। अगला है क्वेश्चन, वह संविधान सभा द्वारा राष्ट्रगान को कब अपनाया गया? तो यह अपनाया गया था 24 जनवरी 1950 को। कब? 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रगान जो जनगण मन को राष्ट्रगान के रूप में अपनाया गया। राष्ट्रगान को गाने का समय जो है वो बावन सेकंड है, जबकि संविधान सभा द्वारा 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज तथा भारत सरकार द्वारा 26 जनवरी उन्नीस सौ पचास को राष्ट्रीय चिन्ह को स्वीकार किया गया। द्विसदनीय विधायिका का अर्थ है, तो क्या अर्थ होता है इसका? तो इसका अर्थ होता है निचली और ऊपरी सदन। क्या अर्थ होता है? निचली और ऊपरी सदन, द्विसदनीय विधायिका का अर्थ। ठीक है, इसमें जो होता है, इसमें एक द्विसदनीय विधानमंडल विधायिका का प्रावधान किया गया है, जिसमें इसमें उच्च सदन में राज्यसभा और निम्न सदन में लोकसभा यानी लोकप्रिय सदन के नाम से भी जाना जाता है। आगे देखते हैं दोस्तों, आगे आपका विधायी शक्तियों के विभाजन के अनुसार भारत सरकार की प्राथमिक जिम्मेदारियों में से एक है, तो क्या है? तो वह है रक्षा बलों को बनाए रखना। क्या हो जाएगा? रक्षा बलों को बनाए रखना। इसके बारे में देख लेते हैं। तो विधायी शक्तियों के विभाजन के अनुसार भारत सरकार की प्राथमिक जिम्मेदारियों में से एक रक्षा बलों को बनाए रखना। संविधान के अनुच्छेद दो सौ छियालीस के तहत केंद्र और राज्यों की विधायी शक्तियों के बंटवारे के लिए तीन सूचियों की संविधान की सातवीं अनुसूची में वर्णित किया गया है। संघ सूची में देश की रक्षा, विदेशी संबंध, युद्ध समझौता, परमाणु ऊर्जा, रेल, वायु मार्ग, समुद्री जहाज, संचार, नागरिकता, जनगणना, मुद्रा, कृषि आय में भिन्न कर, सीमा शुल्क आदि शामिल हैं। आगे देखते हैं दोस्तों, आगे आपका निम्नलिखित में से कौन सा जो अधिकार है वह उपभोक्ता संरक्षण से संबंधित नहीं है? तो वह है समानता का अधिकार। क्या है? समानता का अधिकार। सुरक्षा का अधिकार, सूचना का अधिकार, चयन यानी चुनने का अधिकार, क्षतिपूर्ण निवारण का अधिकार उपभोक्ता संरक्षण से संबंधित है, जबकि समानता का जो अधिकार है उपभोक्ता संरक्षण से संबंधित नहीं है। निम्नलिखित में से किस वर्ष में बॉम्बे पुनर्गठन अधिनियम पारित किया गया? तो कब पारित किया गया है? तो 1960 में। कब? 1960 हो जाएगा। वर्ष 1960 में बॉम्बे पुनर्गठन अधिनियम पारित किया गया। यह अधिनियम जो है 1 मई 1960 से लागू हुआ। इसके द्वारा तत्कालीन बॉम्बे प्रांत को भाषा के आधार पर दो अलग-अलग राज्यों महाराष्ट्र और गुजरात में विभाजित किया गया। निम्नलिखित में से कौन सा जो कथन है वह सत्य है? इसमें जो कथन देखेंगे तो एक अनुच्छेद 125 जो होता है यह सुप्रीम कोर्ट के जज के वेतन, भत्ते और पेंशन आदि को तय करता है, तो यानी ये सही हो जाएगा। अनुच्छेद एक सौ चौबीस चार जो है सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने का निर्धारण करता है, तो ये भी सही है। अनुच्छेद इकसठ जो है राष्ट्रपति के महाभियोग के बारे में बताता है, तो ये भी सही है। तो क्या हो जाएंगे? सभी सत्य है, ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा।
आगे देखते हैं दोस्तों इसमें तो दिए गए प्रश्नों का सही सभी सही कथन सत्य है और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 125 में उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को वेतन, भत्ते, पेंशन आदि है और एक सौ चौबीस चार में उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने की प्रक्रिया और अनुच्छेद इकसठ में राष्ट्रपति के महाभियोग से संबंधित है। क्रीमी लेयर का तात्पर्य से है तो किससे, इसका तात्पर्य किससे है? तो है आय के स्तर के आधार पर वर्गीकरण से। किस पे है? तो आय के आधार पर वर्गीकरण पे है। इसका अर्थ इसके बारे में देखेंगे तो क्रीमी लेयर का तात्पर्य होता है आय के स्तर के आधार पर वर्गीकरण से है। आगे भारतीय संविधान के अवशिष्ट शक्तियों का विचार किस देश के संविधान से प्रेरित है? तो यह है कनाडा के संविधान से। किसके संविधान से? तो कनाडा के संविधान से। भारतीय संविधान के अवशिष्ट शक्तियों के विचार जो है कनाडा के संविधान से प्रेरित है। इसके अलावा सशक्त केंद्र के साथ संघीय व्यवस्था और केंद्र द्वारा राज्यपालों की नियुक्ति भी कनाडा के संविधान से लिए गए हैं। अगला पांडिचेरी विश्वविद्यालय के विजिटर कौन है? तो इसके विजिटर जब देखेंगे तो भारत के राष्ट्रपति हो जाएंगे। कौन हो जाएंगे? भारत के राष्ट्रपति। इसके बारे में देखेंगे तो पांडिचेरी अब पुदुचेरी विश्वविद्यालय केंद्रीय विश्वविद्यालय है जिसके विजिटर जो होंगे वो भारत के राष्ट्रपति होते हैं। केंद्रीय विश्वविद्यालय के चांसलर भारत के उपराष्ट्रपति होते हैं। केंद्रीय विश्वविद्यालय के जो चांसलर होते हैं वो कौन होते हैं? भारत के उपराष्ट्रपति। अब पांडिचेरी विश्वविद्यालय की स्थापना उन्नीस सौ पचासी में की गई थी। यह विश्वविद्यालय जो है केंद्र शासित प्रदेश पुदुचेरी के कलापेट नामक स्थान पर स्थित है। ठीक है, आगे देखते हैं दोस्तों। आगे आपका भारत सरकार के किस वर्ष दूसरा पिछड़ा वर्ग आयोग की नियुक्ति की गई? तो की गई थी उन्नीस सौ उन्यासी में। कब? उन्नीस सौ उन्यासी में। तो उन्नीस सौ उन्यासी में सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्ग की पहचान के लिए भारत सरकार द्वारा दूसरा पिछड़े वर्ग आयोग का गठन किया गया था। इसके अध्यक्ष देखेंगे तो अध्यक्ष थे बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल के नाम पर इस आयोग का मंडल आयोग कहा गया। ठीक है, क्रिकेट से संबंधित न होने पर सीएबी का पूर्ण रूप क्या है? तो क्या रूप है सीएबी का पूर्ण रूप? तो उसका नाम होता है सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल, जिसका सीएबी का फुल सीएबी का फुल फॉर्म होता है। आगे देखते हैं दोस्तों इसमें तो क्रिकेट से संबंधित होने पर सीएबी का पूर्ण रूप जो होता है नागरिक संशोधन अधिनियम, जिसे सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल कहते हैं। भारत में नागरिकता अधिनियम उन्नीस सौ पचपन द्वारा जन्म, वंशानुगत, पंजीकरण, देशीकरण और क्षेत्र अधिग्रहण के आधार पर नागरिकता प्रदान की जाती थी। नागरिक संशोधन अधिनियम दो हज़ार उन्नीस के द्वारा पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आए हुए छह समुदायों हिंदू, ईसाई, सिख, जैन, बौद्ध और पारसी के शरणार्थियों को भारत में नागरिकता देने का प्रावधान है। आगे है भारतीय संविधान के अवशिष्ट शक्तियों का विचार संविधान से लिया गया है। किस संविधान से लिया गया है? यह कनाडा के संविधान से लिया गया है। आगे देखते हैं दोस्तों, अवशिष्ट शक्तियाँ जो होती हैं कनाडा के संविधान से लिया गया अवशिष्ट शक्तियाँ। मौलिक अधिकार जो है यूएसए से, मौलिक कर्तव्य यूएसएसआर से लिया गया है। नीति निषेध आयरलैंड से, सर्वोच्च न्यायालय का लिया गया है यूएसए। संयुक्त न्यायालय का गठन और शक्तियाँ जो है वह यूएसए से लिया गया है। आगे देखते हैं दोस्तों, वह भारत वह प्रथम भारतीय कौन था जिसे कम्युनिस्ट इंटरनेशनल का नेता निर्वाचित किया गया था? तो वे थे एम एन राय। कौन थे? एम एन राय थे। आगे देखते हैं दोस्तों, एम एन राय को कम्युनिस्ट इंटरनेशनल का नेता चुना गया था। कम्युनिस्ट इंटरनेशनल के शुरुआती नेताओं में मानवेंद्र नाथ राय, अवनी मुखर्जी, मोहम्मद अली और शफीक सिद्दीकी आदि प्रमुख थे। एम एन राय भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के संस्थापक भी थे। पैतृक संपत्ति पे जो कर लगता है उसे क्या कहते हैं? उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं जायदाद कर, यानी एस्टिमेट ड्यूटी। क्या कहते हैं? एस्टिमेट ड्यूटी कहते हैं। पैतृक संपत्ति पे लगने वाले कर को स्टेट स्टेट ड्यूटी यानी जायदाद कर कहा जाता है। यह धन या संपत्ति जिसमें जमीन, खेत, मकान इत्यादि आते हैं, वारिसों के व्यक्ति के मृत्युपरांत प्राप्त होता है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में यह उल्लेख है कि विधि के प्राधिकार के अलावा कोई भी कर लगाया या वसूला नहीं जाता, नहीं जाएगा? तो क्या हो जाएगा? अनुच्छेद दो सौ पैंसठ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अनुच्छेद दो सौ पैंसठ। भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ पैंसठ में उल्लेख किया गया है कि विधि के प्राधिकार के अलावा कोई भी कर लगाया या वसूला नहीं जाएगा। आगे देखते हैं दोस्तों, आगे आपका निम्नलिखित में से कौन सा जो है कथन सही है? इसमें देखेंगे तो कौन सा कथन सही है? तो संघीय सरकार में अधिकार जो होता है वह विधानमंडल, कार्यकारी तथा न्याय तंत्र में वितरित होती है, तो ये तो आपका सही है। राजनीतिक स्पर्धा के कारण, राजनीतिक स्पर्धा के कारण लोकतंत्र में सामाजिक विभाजन राजनीति से प्रतिबिंबित होती है, तो ये भी सही हो जाएगा। और सांप्रदायिक राजनीति जो होती है किसी एक धर्म को अन्य से बेहतर मानने पर आधारित है, तो ये भी आपका सही हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा, इसमें पहला तीसरा, पहला दूसरा तीसरा तीनों सही हो जाएगा। ठीक है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस किसके बारे में है? तो यह किसके बारे में है? तो यह है कार्यकाली भाषा जो है हिंदी के रूप में बताई गई है, यही इसके बारे में बताया गया अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस। तीन सौ तैंतालीस जो होता है संघ की कार्यकाली भाषा के बारे में है। यह घोषित करता है कि संघ की राजभाषा जो है हिंदी और लिपि जो है देवनागरी होगी, किंतु अंक जो है देवनागरी लिपि में नहीं लिखे जाएंगे। अंकों को जिस रूप में शासकीय प्रयोजन के लिए प्रयोग किया जाएगा वह भारतीय अंकों का अंतर्राष्ट्रीय रूप होगा। भारतीय संविधान के निम्न में से किस अनुच्छेद में देवनागरी लिपि के में लिखी हुई हिंदी को संघ की आधिकारिक भाषा के रूप में अपनाया गया? तो यह अनुच्छेद हो जाएगा तीन सौ तैंतालीस फर्स्ट। ठीक है, भारत के अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस वन के तहत देवनागरी लिपि को देवनागरी लिपि में लिखी हिंदी को संघ की आधिकारिक भाषा के रूप में अपनाया गया था। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से निम्नलिखित अनुच्छेदों में कौन सा जो है प्रावधान करता है कि देवनागरी लिपि में लिखी जाने वाली हिंदी जो होती है संघ की आधिकारिक भाषा है? तो यह आर्टिकल तीन सौ तैंतालीस है, फर्स्ट है, सॉरी यहाँ पे फर्स्ट होगा, यानी आपका ऑप्शन जो सही हो जाएगा वह बी वाला होगा। ठीक है, आगे है, भारत के संविधान में किस अनुच्छेद में यह उल्लेखित है कि देवनागरी लिपि जो होती है लिखित हिंदी संघ की राजभाषा है? तभी हम लोग देखेंगे क्या, तो तीन सौ तैंतालीस फर्स्ट क्या था, तीन सौ तैंतालीस फर्स्ट हो जाएगा। आपातकाल के दौरान निम्नलिखित बुनियादी अधिकारों में से एक को छोड़कर बाकी सभी को रद्द कर दिया जाता है। तो कौन सा अधिकार होता है आपातकाल के दौरान? तो यहाँ पे देखिए लिखा है वह होता है व्यक्तिगत स्वतंत्रता। इसको छोड़कर बाकी जितने भी अधिकार होते हैं उसको हटा दिया जाता है, यानी निरस्त कर दिया जाता है। इसके बारे में देख लेते हैं। तो भारतीय अनुच्छेद के तीन सौ अंठावन के अंतर्गत, किसके अंतर्गत? तीन सौ अंठावन के अंतर्गत आपातकाल के दौरान व्यक्तिगत स्वतंत्रता को छोड़कर अन्य बुनियादी अधिकारों को निलंबित कर दिया जाता है। चूँकि आपातकाल के समय व्यक्ति हित से बड़ा देश हित हो जाता है, इसलिए ऐसा करना पड़ता है। लोकतंत्र का अर्थ है कि सार्वभौमिक सत्ता के हाथ में होती है। किसके हाथ में होती है? तो वह लोगों के हाथ में होती है। किसके हाथ में? लोगों के हाथ में होती है। लोग यानी जनता यानी तंत्र, अर्थात शासन जो होता है लोगों के शासन से है। अब्राहम लिंकन ने लोकतंत्र को जनता का, जनता के द्वारा जनता के लिए शासन के रूप में परिभाषित किया है। भारतीय संविधान में हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्म पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए बनाने के लिए के रूप में लोकतंत्र को अपनाया गया है, जिसमें सार्वभौम सत्ता जो होती है लोगों के हाथ में होती है। बेहतर निर्णय लेने की संभावना को बढ़ाता है। तो कौन बढ़ाता है? तो लोकतंत्र बढ़ाता है। कौन बढ़ाता है? लोकतंत्र हो जाएगा। भारत में लोगों की वाले राज्यों के अधिक प्रतिनिधि मिलते हैं, तो क्या हो जाएगा इसमें? अधिक आबादी वाले राज्यों में अधिक प्रतिनिधि मिलेंगे, सिंपल सी बात है। यहाँ पे देखेंगे भारत में लोगों की अधिक आबादी वाले राज्यों को अधिक प्रतिनिधि मिलते हैं। भारत में राज्य विधानसभा की सदस्य संख्या जो होती है, लोकसभा के सदस्य की संख्या जो होती है, राज्यसभा की राज्य की जनसंख्या पे निर्भर करती है। चाहे लोकसभा के सदस्य हों चाहे राज्यसभा के सदस्य हों, उनकी संख्या किस पे निर्भर करेगी? तो राज्य की जनसंख्या पे निर्भर करती है। इसी लोगों की अधिक आबादी वाले राज्यों में अधिक प्रतिनिधि और कम आबादी वाले राज्यों में कम प्रतिनिधि मिलते हैं। आगे देखते हैं दोस्तों, आगे है आपका किस प्रकार के सरकार में हर वयस्क नागरिक का एक वोट होना चाहिए और हर वोट एक समान मूल्य होना चाहिए। तो यहाँ पे यह कौन सा हो जाएगा? तो हो जाएगा लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था। कैसा होगा? लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था। इसके बारे में देखेंगे तो लोकतांत्रिक जन साधारण की एक विचारधारा है, यह स्वसम्मति से सिद्धांत पर आधारित है। इसका अर्थ एक व्यक्ति एक वोट से है जो बहुमत के शासन से ऊपर है। इसमें सभी व्यक्तियों का मूल्यांकन के एक ही आधार पर किया जाता है और वर्ग विशेष का बोलबाला नहीं होता है। आगे है, एक शासन पद्धति दूसरों से बेहतर है क्योंकि यह सरकार का अधिक जवाबदेही वाला स्वरूप है। तो क्या हो जाएगा? लोकतांत्रिक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? लोकतांत्रिक हो जाएगा। लोकतांत्रिक शासन पद्धति जनता द्वारा जनता के लिए जनता का शासन है। लोकतांत्रिक व्यवस्था का उद्देश्य जो होता है सुशासन के लिए काम करना होता है और यह जो होता है यह शासन अधिक जवाबदेही वाला स्वरूप होता है। लोकतांत्रिक में राजनीतिक दबाव समूह का कार्य क्या है? तो उसका कार्य क्या होता है? तो होता है जनहितार्थ सरकार पर दबाव डालना हो जाएगा। दबाव समूह ऐसे हित समूह है जो सार्वजनिक नीतियों को प्रभावित करने करके जनहितों को सुरक्षित करने के लिए सरकार पर दबाव डालते हैं। दबाव जो होता है समूह समूह आधुनिक लोकतंत्र के अभिन्न अंग है। लोकतांत्रिक देश में राजनीतिक दलों के विकास के साथ साथ दबाव अथवा हितों समूहों का विकास हुआ है। भारतीय दंड संहिता अनुच्छेद 124 ए के अंतर्गत क्या आता है? तो उसके अंतर्गत आता है राजद्रोह यानी सेडिशन। क्या कहेंगे? राजद्रोह या सेडिशन कहेंगे। भारतीय दंड संहिता के अनुच्छेद 124 ए के अंतर्गत देश देशद्रोह के मामले दर्ज होते हैं। कोई भी व्यक्ति यदि देश के खिलाफ खिलाफ शब्दों में लिखकर या बोलकर संकेत देकर या फिर अभिव्यक्ति के जरिए विद्रोह करता है या नफरत फैलाता है तो ऐसे या ऐसी कोशिश करता है तब मामले में आईपीसी की धारा 124 ए के तहत केस दर्ज किया जाता है और इस कानून के तहत दोषी पाए जाने पर अधिकतम उम्र कैद की सज़ा का प्रावधान है और इस कानून के दायरे में स्वस्थ आलोचना नहीं आती। ठीक है, आगे आपका इन देशों में किसे यूनाइटेड किंगडम से आज़ादी मिली तो वह देश हो जाएगा पाकिस्तान। कौन सा देश हो जाएगा? पाकिस्तान। विकल्प में दिए गए पाकिस्तान को चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को यूनाइटेड किंगडम यानी ब्रिटेन से आज़ादी मिली। शेष देश जो हैं कभी यूनाइटेड के अधीन रहे ही नहीं। तो कौन कौन देश देख लीजिए यहाँ पे, उज्बेकिस्तान हो जाएगा, वेनेजुएला हो जाएगा और दक्षिण कोरिया, यह कभी भी यूनाइटेड किंगडम के अधीन नहीं रहे हैं। इन देशों में किसे यूनाइटेड किंगडम से आज़ादी मिली तो हो जाएगा देश भारत हो जाएगा। मान लीजिए पाकिस्तान था, एक भारत भी है, क्योंकि उसी समय भी आज़ाद हुआ था। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटेन से मुक्ति यानी आज़ादी मिली थी। अब पाकिस्तान को चौदह अगस्त को मिली थी। ठीक है, इन देशों में किसी यूनाइटेड किंगडम से आज़ादी मिली तो वह देश कौन सा हो जाएगा? तो यूनाइटेड स्टेट यानी अमेरिका हो जाएगा। इसके बाद देखेंगे तो भारत के तरह अमेरिका भी ब्रिटिश उपनिवेश ब्रिटिश साम्राज्य का एक उपनिवेश था। अमेरिका को पूर्ण स्वतंत्रता चार जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर को प्राप्त हुई। कभी थी? सत्रह सौ छिहत्तर को।
भारतीय नौसेना कानून कब पारित हुआ था? तो यह पारित हुआ था 1927 में। भारतीय नौसेना कानून, भारतीय नौसेना कानून जो होता है वो वर्ष 1927 में पारित हुआ था। भारतीय आर्मी अधिनियम वर्ष 1950 में पारित किया गया था। भारतीय वायुसेना अधिनियम जो है 1950 को पारित किया गया। ठीक है, तो आर्मी और वायुसेना दोनों 1950 में पारित हुआ, लेकिन नौसेना जो है 1927 में ही पारित हो गया। 1976 की कौन सी घटना जो है भारत और पाकिस्तान के मध्य शिमला समझौते का परिणाम रही? तो ये देखिए शिमला समझौता का परिणाम जो है उसमें स्पष्ट इस ऑप्शन में वह एक्सप्लेनेशन नहीं दिया गया है, क्योंकि यहाँ पे हम एक्सप्लेनेशन देखते हैं तो बांग्लादेश के पाकिस्तान से अलग होने के बाद 2 जुलाई 1972 को भारत और पाकिस्तान द्वारा, किसके द्वारा, भारत और पाकिस्तान और शिमला समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। इसके परिणाम स्वरूप जानकारी 1976 में दोनों देशों के मध्य राजनयिक संबंध पुनः स्थापित हुए। अब भारत की तरफ से इस समझौते पर प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी और पाकिस्तान के तरफ से राष्ट्रपति जो थे जुल्फिकार अली अली जुल्फिकार अली भुट्टो ने हस्ताक्षर किए। तो ऑप्शन में आप यहाँ पे देखेंगे कहीं भी तो क्या था, कश्मीर पर भारत पाक युद्ध की समाप्ति ये तो था नहीं, परमाणु हथियारों के उत्पादन पर रोक ये भी नहीं था, तो दोनों देशों के बीच युद्ध की संभावना ये भी नहीं था, अब व्यापार और आपसी मुनाफे के देशों के ये भी नहीं। तो उसमें स्पष्ट क्या बताया गया, शिमला समझौता जो था आपका जो बांग्लादेश था ना उसमें पाकिस्तान से अलग होने में उन्नीस सौ बहत्तर के बाद भारत और पाकिस्तान के बीच में शिमला समझौता हुआ था, इसलिए स्पष्ट आंसर यहाँ पे नहीं दिया गया है, इस पर स्टार लगाया गया है। ठीक है, नेपाल, पाकिस्तान, बांग्लादेश, त्रि त्रिनाद त्रिदाद और Tobago, Guyana, Suriname, Jamaica, Caribbean, Fiji, Mauritius और दक्षिणी अफ्रीका निम्न में से कौन सी भारतीय भाषा में बोली जाती है? कौन सी भाषा, कौन सी भारतीय भाषा बोली जाती है? तो कौन सी बोली जाती है? तो वो हो जाएगी भोजपुरी। भोजपुरी इन सारे देशों में बोले, नेपाल हो गया, पाकिस्तान हो गया, बांग्लादेश हो गया, त्रिनाद हो गया, टोबैको हो गया, गुयाना हो गया, Suriname, Jamaica, Caribbean, Fiji, Mauritius और दक्षिणी अफ्रीका। ठीक है, आगे देखते हैं, भोजपुरी हिंदी का एक उपभाषा या बोली है। यह मुख्य रूप से पश्चिम बिहार, पूर्वी उत्तर प्रदेश, उत्तरी उत्तराखंड के क्षेत्र में बोली जाती है। भारत के बाहर यह Nepal, Pakistan, Bangladesh, Trinidad, Tobago, Guyana, Suriname, Jamaica, Caribbean, Fiji, Mauritius और दक्षिण अफ्रीका में भी प्रचलित है। निम्नलिखित में से कौन सा देश जो है जी एट का सदस्य नहीं है? तो कौन सा देश जो है जी एट का सदस्य नहीं है? तो वह है रसिया। कौन सा देश हो जाएगा? रसिया। इसके बारे में देख लेते हैं। जी एट एक अंतर्राष्ट्रीय मंच है। इस मंच की स्थापना 1975 में समूह सिक्स के रूप में विश्व के छह सबसे धनी राष्ट्रों France, Germany, Italy, Japan, UK और अमेरिका के द्वारा की गई थी। वर्ष 1976 में कनाडा इसमें शामिल हुआ, तब इसे सम्मिलित इसे जी सेवन के नाम से जाना जाता था। फिर वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में रूस भी इसमें शामिल हो गया, जिसके कारण इसे जी एट की संज्ञा दी। किंतु वर्ष 2014 में क्रीमिया के विलय के पश्चात जी एट के सदस्यों द्वारा रूस को निलंबित कर दिया गया। तो जब रूस निलंबित हो गया तो फिर क्या हो गया, जी सेवन हो गया, और इसी ऑप्शन क्या उसमें हो जाएगा, तो रूस ही हो जाएगा, ठीक है। इसमें आगे देखेंगे तो वह राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का अध्यक्ष कौन है? तो वह होते हैं भारत के प्रधानमंत्री। कौन होते हैं? भारत के प्रधानमंत्री। इसके बारे में देख लेते हैं दोस्तों। तो राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण यानी national disaster management authority NDMA का कार्य जो होता है वह प्राकृतिक आपदाओं या मानव निर्मित आपदाओं के आने पर किए जाने वाले कार्यों का समन्वय स्थापित करना और उससे लड़ने के लिए क्षमता निर्माण करना है। भारत का जो प्रधानमंत्री होता है वह राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का पदेन अध्यक्ष होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन जो है केंद्रीय सूचना आयोग के मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति के संबंध में प्रधानमंत्री को सुझाव देने के लिए बनाई गई समिति का हिस्सा नहीं है? तो कौन नहीं है? तो वह होता है लोकसभा अध्यक्ष। लोकसभा अध्यक्ष इसका हिस्सा नहीं होता। इसके अलावा जो कैबिनेट मंत्री मतलब प्रधानमंत्री द्वारा नियुक्त कैबिनेट कैबिनेट मंत्री होते हैं, केंद्रीय कैबिनेट मंत्री, वो प्रधानमंत्री और जो लोकसभा में विपक्ष का नेता, ये सारे के सारे जो होते हैं सूचना आयोग के मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति के संबंध में प्रधानमंत्री को सुझाव देने के लिए बनाई गई समिति के हिस्सा होते हैं। बाकी बस जो स्पीकर होते हैं लोकसभा के वो बस नहीं होते हैं। तो देखिए यहाँ पे दिया भी गया है, लोकसभा का अध्यक्ष केंद्रीय सूचना आयोग के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति के संबंध में प्रधानमंत्री को सुझाव देने के लिए बनाई गई समिति का हिस्सा नहीं है। इसके अलावा बाकी जो तीन विकल्प थे वो सारे इसके हिस्सा होते हैं। इस समिति की सिफारिश पे मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। नर्मदा जल विवाद न्यायाधिकरण का किन राज्यों के बीच जल बंटवारे को सुलझाने के लिए गठन किया गया? तो यह है आप, आपका गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान और मध्य प्रदेश। कौन कौन? गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश। नर्मदा जल विवाद न्यायाधिकरण जो है एन डब्ल्यू डी टी का गठन 6 अक्टूबर उन्नीस सौ उनहत्तर को नर्मदा नदी के जल बंटवारे के विवाद को सुलझाने के लिए किया गया। नर्मदा जल विवाद जो होता है राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र राज्यों के मध्य है। जब सरकार के विभिन्न अंगों के बीच सत्ता का बंटवारा हो तो उसे कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तो अधिकारों का वितरण कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अधिकारों का वितरण। आगे देखते हैं दोस्तों, आगे है आपका शक्ति का पृथक्करण या अधिकारों का वितरण से आशय है कि एक व्यक्ति या व्यक्तियों के समूह के हाथों में तमाम शक्ति न रहे, बल्कि वह कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका की शक्ति में विभाजित रहे। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा गठबंधन जो है सरकार के बारे में सही नहीं है? तो कौन सा सही नहीं है? तो देखिए यहाँ पे दो या अधिक दलों के बीच सत्ता की साझेदारी, ये आपका सही नहीं है। इसके बारे में इसके देख लेते हैं गठबंधन सरकार के बारे में, इसके बारे में देख भी लेते हैं हम। तो गठबंधन सरकार या मिलीजुली सरकार ऐसी सरकार को कहा जाता है जिसमें एक से अधिक राजनीतिक दल आपस में मिलकर सरकार का गठन करते हैं। अतः गठबंधन सरकार से तात्पर्य दो या अधिक दलों के बीच सत्ता की साझेदारी से है। बहुदलीय प्रजातांत्रिक देशों में जब किसी एक दल को पूर्ण बहुमत प्रदान नहीं होती तब दो या अधिक दल मिलकर सरकार का गठन करते हैं, जिसे गठबंधन सरकार कहा जाता है। आगे भारत में किस प्रकार का लोकतंत्र है? तो वह लोकतंत्र कैसा है? तो यह प्रतिनिधियों का लोकतंत्र होता है। किसके द्वारा? तो रिप्रेजेंटेटिव के द्वारा यह लोकतंत्र है, रिप्रेजेंटेटिव। ठीक है। तो भारत लोकतंत्र में लोक का अर्थ होता है जनता और तंत्र का होता है तन, जनता और तंत्र का अर्थ व्यवस्था या शासन से है। तो जनता, तो लोकतंत्र का अर्थ जनता हो जाएगा, तंत्र का अर्थ व्यवस्था या शासन से हो जाएगा। अतः लोकतंत्र का अर्थ होता है जनता का, जनता का राज्य। और इस प्रकार लोकतंत्र उस शासन प्रणाली को कहते हैं जिसमें जनता स्वयं प्रत्यक्ष रूप से या अप्रत्यक्ष रूप से अपने प्रतिनिधियों के द्वारा संपूर्ण जनता के हित को हित को दृष्टि में रखकर शासन करती है। भारत के प्रतिनिधि जो होते हैं शासन प्रणाली को अपनाया गया। भारत में प्रतिनिधि शासन प्रणाली को अपनाया गया है। जनता द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधि सरकार का गठन व संचालन करते हैं। आगे देखेंगे दोस्तों, लोकतंत्र के संबंध में निम्नलिखित अवधारणाओं में से एक सही है, तो जिसे लोकतंत्र का सफलतापूर्वक समाप्त कर दिया कर दिया है, तो कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाएगा राजनीतिक असमानता का विचार। क्या हो जाएगा? राजनीतिक असमानता का विचार। लोकतंत्र के संबंध में राजनीतिक असमानता का विचार जो है नामक अवधारणा सही है, जिसे लोकतंत्र के सफलतापूर्वक समाप्त कर दिया है। आगे देखते हैं दोस्तों, आगे है आपका भारत द्वारा सरकार की संसदीय प्रणाली किस राष्ट्र के संविधान के आधार पर अपनाई गई थी? तो वह है यूनाइटेड किंगडम। क्या हो जाएगा? United Kingdom. Bharat द्वारा सरकार की संसदीय प्रणाली जो होती है यूनाइटेड किंगडम के संविधान के आधार पर अपनाई गई है। इसके अलावा ब्रिटेन के संविधान से विधि का शासन, मंत्रिमंडल प्रणाली, एकल नागरिकता, विधायी प्रक्रिया और संसदीय विशेषाधिकार, उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय की रीट को जारी करने की शक्ति आदि उपबंध किए गए हैं। अगला क्वेश्चन है, लोकतंत्र में राजनीतिक और सामाजिक असमानताओं पर अध्ययन से किस बात का पता चलता है? यह लोकतंत्र की असमानताएं मौजूद हैं, इसके बारे में पता चलता है। तो लोकतंत्र में राजनीतिक और सामाजिक असमानताओं पे लोकतंत्र से इस बात का पता चलता है कि लोकतंत्र में असमानताएं मौजूद हैं। अगला है, किस प्रकार की सरकार जो है निष्पक्ष और स्वतंत्र चुनावों पर आधारित होती है जिसे तत्कालीन सत्ताधारियों के हारने का निष्पक्ष उचित अवसर हो? तो हो जाएगा लोकतांत्रिक। क्या हो जाएगा? लोकतांत्रिक हो जाएगा। लोकतांत्रिक सरकार निष्पक्ष या स्वतंत्र चुनावों पर आधारित होती है जिसमें तत्कालीन सत्ताधारियों को हराने का निष्पक्ष या उचित अवसर होता है। अगला क्वेश्चन है, एक सरकार संवैधानिक कानूनों और तथा नागरिकों के अधिकारों द्वारा खींची निर्धारित सीमाओं के भीतर ही काम करती है, तो क्या हो जाएगा? लोकतांत्रिक सीमाओं के भीतर ही। आगे देखते हैं दोस्तों, आगे आपका एक लोकतांत्रिक सरकार संवैधानिक कानूनों तथा नागरिक अधिकारों द्वारा खींची निर्धारित सीमाओं के भीतर ही काम करती है। अगला क्वेश्चन है इसमें देखिए यहाँ पे लिखना है आपको, मिलान करना है, तो डायरेक्ट हम मिलान कर लेते हैं आप उसमें आंसर के थ्रू। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे स्पष्ट यहाँ पे है कार्यपालिका। कार्यपालिका क्या होता है? तो व्यक्तियों का ऐसा निकाय जिसके पास देश के संविधान और कानून के आधार पर प्रमुख नीति बनाने, फैसले करने तथा उन्हें लागू करने का अधिकार होता है। न्यायपालिका एक राजनीतिक संस्था जिसके पास न्याय करने और कानूनी विवादों के निपटारे का अधिकार होता है। विधानसभा जो होता है जनप्रतिनिधियों की सभा होती है जिसके पास देश का कानून बनाने का अधिकार होता है। अगला क्वेश्चन है, भारत के पूर्व की तरफ देखो नीति निम्नलिखित में से किस प्रधानमंत्री के द्वारा प्रारंभ की गई? तो वे थे पीवी नरसिम्हा राव। कौन हो जाएंगे? पीवी नरसिम्हा राव। आगे है, भारत के भारत के द्वारा पूर्व की ओर देखो नीति का प्रारंभ वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे के तत्कालीन प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव के द्वारा प्रारंभ की गई थी। यह नीति जो है भारत द्वारा दक्षिण पूर्व एशिया के देशों के साथ बड़े पैमाने पर आर्थिक और सामरिक संबंधों को विस्तार देने, भारत को एक क्षेत्रीय शक्ति के रूप में स्थापित करने और इस इलाके में चीन के प्रभाव को संतुलित करने के उद्देश्यों से बनाई गई नीति है। भारत भारतीय संसद का भवन भवन का डिजाइन द्वारा तैयार किया गया था। किसके द्वारा तैयार किया गया था? तो एडविन लुटियंस के द्वारा। किसके द्वारा? एडविन लुटियंस के द्वारा भारतीय संसद का डिजाइन तैयार किया गया था। इसके बाद देखते हैं, संसद भवन की अभिकल्पना दो मशहूर वास्तुकारों सर एडविन लुटियंस और सर हर्बर्ट बेकर ने तैयार की थी, जो नई दिल्ली की आयोजना और निर्माण की उत्तर उत्तरदायी थे। संसद भवन की आधारशिला 12 फरवरी 1921 के महामहिम the Duke of Connaught में रखी गई। इस भवन के निर्माण में छः वर्ष लगे और इसका उद्घाटन समारोह जो है भारत के तत्कालीन गवर्नर जनरल लॉर्ड इरविन ने 18 जनवरी 1927 में किया।
भारतीय संसद के भवन को कहा जाता है तो क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है संसद भवन। भारतीय संसद के संसद भवन को, भवन को क्या कहा जाता है? तो संसद भवन कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन जो है राष्ट्रीय विकास परिषद का सदस्य नहीं है? तो कौन नहीं हो जाएगा? तो भारत की जो राष्ट्रपति होते हैं ये राष्ट्रीय विकास परिषद के सदस्य नहीं होते। इसके अलावा प्रधानमंत्री, नीति आयोग का सदस्य और राज्यों के जो मुख्यमंत्री होते हैं ये सारे जो होते हैं राष्ट्रीय विकास परिषद के सदस्य होते हैं। योजना आयोग और राज्य सरकारों के बीच समन्वयनकर्ता का कार्य जो होता है राष्ट्रीय विकास परिषद द्वारा किया जाता है। योजना आयोग की तरफ प्रधानमंत्री भी इसके पदेन अध्यक्ष होते हैं। योजना आयोग के अन्य अध्यक्ष एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह से योजना आयोग को समाप्त कर नीति आयोग का गठन किया गया, इसके सदस्य होते हैं। साथ ही सभी राज्यों के मुख्यमंत्री भी राष्ट्रीय विकास परिषद के सदस्य होते हैं। राष्ट्रीय विकास परिषद द्वारा पंचवर्षीय योजना अनुमोदित की जाती है। राष्ट्रपति राष्ट्रीय विकास परिषद का सदस्य नहीं होता है। आगे सरकारिया आयोग ने अपनी रिपोर्ट कब प्रस्तुत की थी? तो कब प्रस्तुत की थी? तो उन्नीस सौ अट्ठासी में प्रस्तुत की थी सरकारिया आयोग ने। तो सरकारिया आयोग ने वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी में अपनी सोलह सौ पेज की रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। इस रिपोर्ट में उन्नीस अध्यायों में से दो सौ सैंतालीस सिफारिशें हैं। वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में सर्वोच्च न्यायालय ने सेवानिवृत्त न्यायाधीश न्यायमूर्ति रणजीत सिंह सरकारिया की अध्यक्षता में बदले हुए सामाजिक आर्थिक परिदृश्य में केंद्र और राज्यों के बीच मौजूदा व्यवस्थाओं की कार्यप्रणाली की समीक्षा हेतु इस आयोग का गठन किया गया था। आगे है, भारतीय संविधान के किस भाग में केंद्र राज्य संबंधों का उल्लेख किया गया है? तो वह भाग अनुच्छेद भाग नौ और अनुच्छेद दो सौ पैंतालीस से दो सौ पचपन हो जाएगा। इसके बारे में देख लेते हैं। तो भारतीय संविधान के भाग, सॉरी यहाँ पे भाग नौ नहीं, सॉरी इसमें भाग इलेवन होगा, यहाँ पे गलती हो गया, भाग इलेवन होगा, नाइन नहीं होगा, भाग इलेवन होगा, अनुच्छेद दो सौ पैंतालीस से दो सौ पचपन होगा। तो इसमें देख लीजिए भाग इलेवन के केंद्र राज्य संबंधों का उल्लेख है। इसमें इसके अंतर्गत अध्याय वन में अनुच्छेद दो सौ पैंतालीस से दो सौ पचपन तक विधायी संबंध का उल्लेख किया गया है तथा अध्याय दो के अंतर्गत अनुच्छेद दो सौ छप्पन से दो सौ तिरसठ तक प्रशासनिक संबंध का उल्लेख है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय जनतांत्रिक गठबंधन का स्थापना कब हुई थी? तो यह हुआ था उन्नीस सौ अंठानवे में। भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में भारतीय जनतांत्रिक गठबंधन का स्थापना जो है उन्नीस सौ अंठानवे में की गई थी। Indian National Congress is a part of which political group? Sorry इस हिंदी में देखते हैं तो भारतीय राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस किस राजनीतिक समूह का एक हिस्सा है? तो वह हो जाएगा संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन, यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस, इसे यूपीए कहते हैं, उसी का एक हिस्सा है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। ठीक है, संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन, जिसे संप्रग यानी यूपीए भी कहा जाता है, भारत की राजनीतिक, भारत में एक राजनीतिक गठबंधन है। इसका नेतृत्व जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस करती है और इसका गठन 2004 में हुआ था। संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन के अध्यक्ष सोनिया गांधी हैं। अब इसमें भी चेंज हो चुकी हैं, इसमें बनाए गए हैं मल्लिकार्जुन खड़गे को। ठीक है, तो इस समय जो यूपीए के अध्यक्ष हैं मल्लिकार्जुन खड़गे हैं। आगे संयुक्त गतिशील गठबंधन की स्थापना कब हुई थी? ये हुई थी 2004 में। कब हुई थी? 2004 में। आगे देखते हैं दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी किस राजनीतिक समूह का एक हिस्सा है? तो वह हिस्सा है आपका भारत सॉरी राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन यानी एनडीए, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस की। ठीक है, भारतीय जनता पार्टी जो होती है रा, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस का यानी राजग का हिस्सा है। मई उन्नीस सौ अंठानवे में राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन की घोषणा हुई थी। इस गठबंधन का गठन उस समय गैर कांग्रेसी सरकार बनाने के लिए किया गया था। निवारक निरोध अधिनियम यानी प्रिवेंटिव डिटेंशन एक्ट द्वारा क्या रोका जा सकता है? तो ये रोका जाता है आज़ादी का हक। क्या रोका जा सकता है? आज़ादी का हक। निवारक निरोध अधिनियम एक ऐसा कानून है जिसके तहत किसी व्यक्ति के बिना किसी अपराध को अंजाम दिए ही केवल अपराध करने की आशंका के आधार पर निरुद्ध किया जा सकता है। अतः निवारक निरोध अधिनियम के तहत किसी व्यक्ति को उसकी स्वतंत्रता यानी आज़ादी के हक से वंचित किया जा सकता है। भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी की उत्पत्ति द्वारा स्थापित भारतीय जनसंघ में निहित है। तो किसमें निहित है, किसके द्वारा उत्पत्ति की गई थी? तो यह है श्यामा प्रसाद मुखर्जी। तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी द्वारा स्थापित भारतीय जनसंघ में निहित है बीजेपी की उत्पत्ति। इसके बारे में देख लेते हैं। तो भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी की उत्पत्ति जो है श्यामा प्रसाद मुखर्जी द्वारा स्थापित भारतीय जनसंघ में निहित है। भारतीय जनसंघ की स्थापना अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे में दिल्ली में की गई थी। भारतीय जनसंघ भारत का पुराना राजनीतिक दल था जिसने जिस जिससे वर्ष उन्नीस सौ अस्सी में भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी बनी। उन्नीस सौ सतहत्तर में भारतीय जनसंघ यानी बीजेएस की स्थापना निम्नलिखित में से किसने की थी? तो किए थे श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने। किसने? श्यामा प्रसाद मुखर्जी। आगे है इसमें इक्कीस अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे को भारतीय जनसंघ यानी बीजेएस की स्थापना की गई, श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने की थी। किसने? श्यामा प्रसाद मुखर्जी। स्थापना के संबंध में प्रश्न उन्नीस सौ सतहत्तर में दिया गया जो कि गलत है। ठीक है, बीजेएस की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ इक्यावन में। ठीक है, और जो ये उन्नीस सौ सतहत्तर में जो थे ये भारतीय जनता जनता दल में जो थे श्यामा प्रसाद मुखर्जी, उसमें ये थे, तो ये सतहत्तर नहीं होगा, यहाँ पे ये गलत है। ठीक है, बाकी एक बार आप लोग देख भी लीजिएगा इसको। अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस को वर्ष में स्थापित किया गया था। किस वर्ष स्थापित किया गया है? तो यह उन्नीस सौ में स्थापित किया गया है तृणमूल कांग्रेस को। ठीक है, इसके बारे में देख लेते हैं। तो अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस मुख्यतः पश्चिम बंगाल में सक्रिय राजनीतिक दल है। इस दल का गठन जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से अलग होकर एक जनवरी उन्नीस सौ अंठानवे में किया गया। इस दल का नेता जो है ममता बनर्जी हैं। दो सितंबर 2016 को भारतीय चुनाव आयोग यानी ई सी आई ने पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के नेतृत्व वाले अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस को राष्ट्रीय दल का दर्जा प्रदान किया। वर्तमान में देश में राष्ट्रीय दलों की कुल संख्या जो है कितनी है? आठ हो गई है। कितनी? आठ हो गई है, जो जिसमें भारतीय जनता पार्टी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, बहुजन समाज पार्टी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी यम, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी, अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस और नेशनल पीपुल्स पार्टी है। ठीक है, टोटल कितनी है? आठ है। निम्नलिखित में से कौन एक जो है राष्ट्रीय राजनीतिक दल नहीं है? तो कौन नहीं है? तो भारतीय राष्ट्रीय लोक दल क्या है? यह राजनीतिक दल नहीं है, राष्ट्रीय राजनीतिक दल नहीं है। ठीक है, भारतीय राजनीतिक पार्टी ए आई सी टी सी का पूरा नाम क्या है? इसका पूरा नाम होता है ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस। इसका पूर्ण नाम हो जाएगा ए I T C का। भारतीय राजनीतिक पार्टी, भारतीय राजनीतिक पार्टी ए I T C का पूर्ण रूप होता है ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस। ठीक है, भारत में भारत की कम्युनिस्ट पार्टी को स्थापित किया गया था। तो कब स्थापित किया गया था कम्युनिस्ट पार्टी को? यह उन्नीस सौ पच्चीस में। इसके बारे में देख लेते हैं। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी एक साम्यवादी दल है और इस दल की स्थापना उन्नीस सौ पच्चीस में कानपुर नगर उत्तर प्रदेश में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, फरवरी उन्नीस सौ इक्कीस तक प्राप्त जानकारी के अनुसार निम्न में से कौन सी एक राज्य स्तरीय पार्टी है? तो कौन सी राज्य स्तरीय पार्टी हो जाएगी? वह है आम आदमी पार्टी। क्या हो जाएगी? आम आदमी पार्टी। इसके बारे में देख लेते हैं। तो आम आदमी पार्टी एक राज्य स्तरीय पार्टी है। फरवरी दो हज़ार इक्कीस तक की प्राप्त जानकारी के अनुसार आठ राष्ट्रीय पार्टियां हैं। कौन कौन? भारतीय राष्ट्रीय भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी हो जाएगा, बहुजन समाज पार्टी बीएसपी हो गया, भारतीय राष्ट्रीय Congress, communist party of India मार्क्सवादी जिसका है, communist party of India CPI हो जाएगा, कांग-, Rashtrawadi Congress party NCP, all India Trinamool Congress और नेशनल पीपुल्स पार्टी है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी यानी मार्क्सवादी का गठन किस वर्ष किया गया? तो इसका गठन किया गया उन्नीस सौ चौंसठ में। कब? उन्नीस सौ चौंसठ में। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी यानी मार्क्सवादी सीपीआईएम का गठन जो है वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ में किया गया। वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ में कोलकाता में हुए सातवें पार्टी सम्मेलन में भारतीय साम्यवादी दल यानी कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया का विभाजन communist party of India CPI और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया मार्क्सवादी के रूप में हुआ था। अगला मलयालम की शासकीय भाषा है।
तो मलयालम किसकी शासकीय भाषा हो जाएगी? तो लक्षद्वीप की हो जाएगी। किसकी? लक्षद्वीप की। मलयालम जो है, मलयालम भाषा जो है मुख्यतः दक्षिण पश्चिम तटीय राज्य केरल में बोली जाती है। यह केरल के शासित प्रदेश लक्षद्वीप की राजभाषा है, लेकिन सीमावर्ती कर्नाटक और तमिलनाडु की द्विभाषी समूह के लोग भी यह भाषा बोलते हैं। मलयालम की शासकीय भाषा है तो किसकी शासकीय भाषा है? तो अभी जस्ट हम ऊपर देखें क्या हो जाएगा इसमें, केरल। मलयालम भाषा मुख्य रूप से किस राज्य में बोली जाती है? तो क्या हो जाएगा? केरल। मराठी की शासकीय भाषा है तो मराठी किसकी शासकीय भाषा है? तो यहाँ पे हो जाएगा दादर नागर हवेली हो जाएगी। ठीक है, इसके बारे में देख लेते हैं। तो दादर नगर हवेली भारत का एक केंद्र शासित प्रदेश है। यह दक्षिणी भारत में महाराष्ट्र और गुजरात के मध्य स्थित है। दादर नगर हवेली को राज शासकीय भाषाओं में शासकीय भाषाओं में मराठी और गुजराती हैं। मराठी जो है महाराष्ट्र की शासकीय भाषा है। उल्लेखनीय छब्बीस जनवरी 2020 को दादर नागर दादरा और नागर हवेली और दमन दीव को मिलाकर एक संघ शासित प्रदेश है राज्य दादरा नागर हवेली और दमन दीव बना दिया गया है और इसकी राजधानी दमन और आधिकारिक भाषा जो है कोंकणी, गुजराती और हिंदी है। इडू मिश्मी भाषा राज्य में बोली जाती है तो किस राज्य में बोली जाएगी? तो अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। क्या? अरुणाचल प्रदेश इडू मिश्मी भाषा। तेलुगु की राजकीय शासकीय भाषा किसकी भाषा शासकीय भाषा हो जाएगी? तो तेलुगु जो होती है आंध्र प्रदेश की हो जाएगी। तेलुगु आंध्र प्रदेश की। तेलुगु भाषा जो है आंध्र प्रदेश की तेलंगाना राज्य की मुख्य भाषा है। ठीक है, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना राज्य की राजभाषा मुख्य भाषा भी हो जाएगी। यह द्रविड़ भाषा परिवार के अंतर्गत आती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। आगे है अंग्रेजी की शासकीय भाषा। अंग्रेजी किसकी शासकीय भाषा हो जाएगी? तो यह भाषा हो जाएगी मेघालय की। मेघालय की शासकीय भाषा क्या हो जाएगी? अंग्रेजी। ठीक है, तो अधिकतर बड़े बड़े राज्यों में राज्यों की प्रमुख भाषा को अपनी राजभाषा बना दिया जाता है। उदाहरण के महाराष्ट्र ने मराठी को राजकीय भाषा बनाया, तमिलनाडु ने तमिल को और उत्तर प्रदेश ने हिंदी को, पंजाब और गुजरात ने क्रमशः पंजाबी और गुजराती को हिंदी को भी राजभाषा स्वीकार किया है। आश्चर्य की बात है कि पूर्वोत्तर के कुछ छोटे राज्यों ने अर्थात नागालैंड, मिजोरम, मेघालय और अरुणाचल प्रदेश ने अंग्रेजी को अपना राजभाषा स्वीकार किया है। तो देखिए यहाँ पे कौन कौन नागालैंड हो गया, मिजोरम हो गया, मेघालय हो गया, मतलब ये जो जो भी छोटे राज्य पूर्व पूर्वोत्तर के, ये सब अंग्रेजी को ही राजभाषा स्वीकार कर दिया गया है। ठीक है, बोडो भाषा मुख्य रूप से किस भाषा में बोली जाती है? तो बोडो किस राज्य में बोली जाती है? तो ये बोली जाती है बोडो जो है असम में। कहाँ पे? असम में बोली जाती है। बोडो जो है, बोडो भाषा जो है भारतीय राज्य असम की आधिकारिक भाषाओं में से एक है। यह भारत के विशेष संवैधानिक दर्जा प्राप्त बाईस अनुसूचियों में एक भाषा है। ठीक है, कोंकणी की शासन शासकीय भाषा किसकी शासकीय भाषा कोंकणी? तो वह हो जाएगी दमन और दीव की। किसकी? दमन और दीव की कोंकणी एक शासकीय भाषा हो जाएगी।
राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ सतासी में प्रावधान किया गया कि दमन एवं दीव की राजभाषा जो होगी वह कोंकणी होगी। कोंकणी को भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया। दमन तथा दीव का दादरा नगर हवेली के साथ विलय के बाद उसकी राजभाषा कोंकणी, गुजराती और हिंदी है। मैथिली भाषा मुख्य रूप से किस राज्य में बोली जाती है? तो मैथिली भाषा जो है मुख्य रूप से बिहार राज्य में बोली जाती है। किस राज्य में? बिहार राज्य में। बिहारी हिंदी की तीन उपभाषाएं हैं, भोजपुरी, मगही और मैथिली। मैथिली नाम उस क्षेत्र उस क्षेत्र के नाम मतलब मिथिला से संबंध है। मैथिली मुख्य रूप से भारत में उत्तरी बिहार और नेपाल के तराई इलाकों में बोले जाने वाली भाषा है। डोगरी भाषा मुख्य रूप से किस राज्य में बोली जाती है? तो डोगरी जो है यह जम्मू कश्मीर में बोली जाती है। कहाँ पे? जम्मू कश्मीर में बोले जाने वाली भाषा जो है डोगरी है। वर्ष 2004 में इसे भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया है। नेपाली भाषा मुख्य रूप से किस राज्य में बोली जाती है? तो नेपाली भाषा मुख्य रूप से सिक्किम में बोली जाती है। कहाँ पे? सिक्किम में। नेपाली जो है नेपाल की राष्ट्रभाषा है। यह भाषा नेपाल की 50% लोगों की मातृभाषा भी है। यह भाषा नेपाल के अतिरिक्त भारत के सिक्किम, पश्चिम बंगाल, उत्तर पूर्वी राज्यों में जिसमें असम, मणिपुर, मेघालय और उत्तराखंड के अनेक लोगों की मातृभाषाएं होती हैं। नेपाल की आधिकारिक भाषाएं क्या है? तो नेपाल की आधिकारिक भाषा अभी जस्ट हम लोग देखें क्या है, नेपाली है। इन भाषा में कौन सी भाषा जो है साधारणतया भारत के दक्षिणी हिस्से में बोली नहीं जाती है? तो कौन सी भाषा हो जाएगी? मैथिली हो जाएगी। कौन सी भाषा हो जाएगी? मैथिली हो जाएगी। तेलुगु, कोंकणी और मलयालम जो है भारत की दक्षिणी भाषाओं में बोले जाने वाली भाषाएं हैं, दक्षिणी राज्यों में बोले जाने वाली भाषाएं हैं जो क्रमशः आंध्र प्रदेश, दमन दीव, गोवा, केरल में बोली जाती हैं, जबकि मैथिली जो है बिहार के तराई क्षेत्रों में बोले जाने वाली भाषा है। भारतीय राजनीतिक पार्टी सीपीआईएम का पूरा नाम क्या है? तो इसका पूरा नाम अभी जस्ट हम लोग ऊपर देखे हैं, क्या होता है? कम्युनिस्ट पार्टी। यहाँ पे देखिए आगे ऊपर होगा, यहाँ पे ऑप्शन देखिए, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया मार्क्सवादी इसका पूरा नाम होता है, ठीक है। और इसका गठन जो देख लेंगे तो सात नवंबर उन्नीस सौ चौंसठ को हुआ था और इसका मुख्यालय दिल्ली में है। भारतीय राजनीतिक पार्टी सीपीआई का पूरा नाम क्या हो जाएगा? तो सीपीआई का पूरा नाम हो जाएगा कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया हो जाएगा। भारतीय राजनीतिक पार्टी सीपीआई का पूरा नाम कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया यानी सीपीआई है। इसका गठन जो दिसंबर 1925 में कानपुर उत्तर प्रदेश में किया गया था। इसका मुख्यालय दिल्ली में है। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का गठन कब किया गया था? तो 1925 में। भारतीय राजनीतिक पार्टी, भारतीय राजनीतिक पार्टी बसपा यानी बीएसपी का पूरा नाम क्या है? इसका पूरा नाम होता है बहुजन समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी। ठीक है, तो भारतीय राजनीतिक पार्टी बसपा का पूरा नाम होता है बहुजन समाज पार्टी। और बसपा का गठन जो है चौदह अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को कांशीराम के द्वारा किया गया था। इसका गठन मुख्यतः एक क्रांतिकारी सामाजिक और आर्थिक आंदोलन के रूप में काम करने के लिए किया गया था। वर्तमान में इस राजनीतिक पार्टी के अध्यक्ष जो हैं वह सुश्री मायावती हैं। बहुजन समाज पार्टी की स्थापना में की गई थी, तो कब की गई थी? तो उन्नीस सौ चौरासी में की गई थी। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी में स्थापित की गई थी, तो कांग्रेस पार्टी की स्थापना कब की गई थी? तो ये की गई थी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में। कब? उन्नीस सौ चौरासी में, सॉरी ये चौरासी बोल रहे हैं, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी है ना, इसकी स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे में की गई थी, चौरासी में नहीं, उन्नीस सौ निन्यानवे में की गई थी। इसके बाद हम देख लेंगे तो राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यानी नेशनल कांग्रेस पार्टी यानी एनसीपी की स्थापना 10 जून उन्नीस सौ निन्यानवे को हुई थी। और इस पार्टी को के जो अध्यक्ष हैं कौन है? शरद पवार हैं। उल्लेखनीय कि 25 मई उन्नीस सौ निन्यानवे को संस्थापक सदस्य शरद पवार, तारिक अनवर और पी एस संगमा के द्वारा निर्मित निर्मित यह पार्टी है। ठीक है, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का गठन किस वर्ष किया गया? तो यह किया गया है राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का गठन अभी जस्ट हम लोग ऊपर देखें कब, उन्नीस सौ निन्यानवे में। भारतीय राजनीतिक पार्टी यानी एनसीपी का पूरा नाम क्या है? तो इसका पूरा नाम एनसीपी का होता है नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी। क्या होता है? नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी हो जाएगा। निम्न में कौन जो है भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइनदार था? तो कौन थे? तो ये थी पिंगली वेंकैया। कौन हो जाएंगे? पिंगली वेंकैया। आगे देखते हैं भारत के राष्ट्रीय ध्वज के डिजाइनदार जो यानी अभिकल्पक जो है पिंगली वेंकैया थे। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज जो है 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया था। कब अपनाया गया था? तो 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। आगे देखेंगे इसमें राष्ट्रीय ध्वज की जो लंबाई चौड़ाई का अनुपात होता है तीन अनुपात दो होता है। राष्ट्रीय ध्वज का समान अनुपात तीन क्षैतिज पट्टियों से मिलकर बना, जिसके ऊपर से क्रमशः केसरिया, सफ़ेद और हरा, बीच में नीले रंग का चक्र बना होता है जिससे चौबीस तीलियां होती हैं। केसरिया रंग देश की ताकत और साहस का, सफ़ेद रंग शांति और सत्य का, और हरा रंग जो होता है शुभ विकास और उर्वरकता का प्रतीक है। अगला, कानून के शासन की अभिव्यक्ति से क्या अभिप्राय है? तो उसका अभिप्राय जो होता है कोई भी व्यक्ति जो होता है कानून से ऊपर नहीं है। कानून की शासन की अभिव्यक्ति से अभिप्राय यह है कि कोई भी व्यक्ति जो है कानून से ऊपर नहीं है तथा वह अपने सभी लोगों पर समान रूप से लागू होता है। कानून लिखित और अलिखित दोनों रूपों में हो सकता है। भारतीय संविधान में Indian penal act, Hindu law, Muslim law आदि लिखित रूप से कानून के स्रोत हैं। कानून की विधि का शासन भी कहा जाता है। कानून को क्या कहा जाता है? विधि का शासन भी कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन जो है लोकायुक्त और उप लोकायुक्त को नियुक्त करते हैं? तो कौन नियुक्त करते हैं? तो संबंधित राज्य और केंद्र शासित प्रदेश के राज्य और उपराज्यपाल करते हैं। ठीक है। मुख्यमंत्री, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, विधानसभा के अध्यक्ष, विधानसभा के विपक्ष के नेता के परामर्श के बाद संबंधित राज्य या राज्यपाल, केंद्र शासित प्रदेश के उपराज्यपाल जो होते हैं वो लोकायुक्त और उप लोकायुक्त यानी लोकायुक्त के परामर्श के पश्चात नियुक्ति करते हैं। लोकायुक्त एक भ्रष्टाचार विरोधी प्राधिकरण है जिसकी नियुक्ति एक निश्चित कार्यकाल के लिए की जाती है। अगला क्वेश्चन है, में भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन का अध्ययन करने वाले आयोग के अध्यक्ष कौन थे, जिसकी घोषणा जो उन्नीस सौ तिरपन में उस समय के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी। तो उस समय उसके अध्यक्ष थे वो थे फजल अली। कौन थे? फजल अली। इसके बारे में देख लेते हैं। तो उन्नीस सौ तिरपन में न्यायाधीश फजल अली की अध्यक्षता में प्रथम राज्य पुनर्गठन आयोग गठित किया गया। इस आयोग के अध्यक्ष में फजल अली, हृदयनाथ कंजरू तथा के एम पणिक्कर थे। वर्ष 1955 में इस आयोग की रिपोर्ट आने के पश्चात 1 नवंबर 1956 को 14 राज्य और 6 केंद्र शासित प्रदेशों का गठन किया गया। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता जो है यह सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक से लिया गया है? तो कौन सी विशेषता हो जाएगी? तो पंचवर्षीय योजना। पंचवर्षीय योजना जो है यह सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक यानी यूएसएसआर से ली गई है। भारतीय संविधान के Union of Soviet Socialist Republic यानी यूएसएसआर की पंचवर्षीय योजना और मूल कर्तव्य लिया गया है। मौलिक अधिकार संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। अगला क्वेश्चन है इसमें, निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने जून उन्नीस दो हज़ार उन्नीस में कारखाना अधिनियम 1948 में संशोधन की मंजूरी दी? तो यह राज्य हो जाएगा गोवा। कौन सा राज्य हो जाएगा? गोवा। जून 2019 में गोवा सरकार ने कारखाना अधिनियम 1948 में संशोधन को मंजूरी प्रदान की। इस संशोधन के पश्चात महिलाएं गोवा में शाम सात बजे से सुबह छः बजे तक रात्रि की पाली में काम कर सकती हैं। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार भारत में लोक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली की देखरेख कौन सा नोडल विभाग अधिकारी करता है? नोडल विभाग करता है तो वह है व्यय विभाग। कौन सा हो जाएगा? व्यय विभाग हो जाएगा। इसके बारे में देख भी लेते हैं और भी। तो केंद्र सरकार भारत में लोक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली यानी पी एफ एम एस की देखरेख व्यय विभाग करता है। अगला क्वेश्चन है, विशिष्ट आवश्यकताओं और प्रक्रियाओं के लिए सुप्रीम कोर्ट के द्वारा निर्धारित दिशा निर्देश है कि जिनका पालन पुलिस को किसी भी व्यक्ति के गिरफ्तार करने के हिरासत में लेने और पूछताछ करने के लिए करना पड़ता है? तो कौन सा निर्देश? तो हो जाएगा डी के वसु दिशा निर्देश। क्या हो जाएगा? डी के वसु दिशा निर्देश। इसके बारे में देख लेते हैं। तो डी के वसु दिशा निर्देश विशिष्ट आवश्यकताओं और प्रक्रियाओं के लिए सुप्रीम कोर्ट द्वारा निर्धारित दिशा निर्देश है, जिसका पालन पुलिस को किसी भी व्यक्ति को गिरफ्तार करने, हिरासत में लेने और पूछताछ करने के लिए करना पड़ता है। इंदिरा गा इंदिरा साहनी और अन्य बनाम यू यू ओ आई मामला किस विषय से संबंधित है? तो विषय हो जाएगा आरक्षण से। किससे हो जाएगा? आरक्षण से हो जाएगा। इंदिरा साहनी और अन्य बनाम यूनियन ऑफ इंडिया यानी यू ओ आई मामला आरक्षण से संबंधित है। यह मामला सरकारी नौकरियों में अन्य पिछड़े वर्ग को आरक्षण का लाभ दिए जाने के विरुद्ध दायर किया गया था। अगला है, मलीमथ समिति की रिपोर्ट निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो किससे संबंधित हो जाएगी? तो यह आपराधिक न्याय प्रणाली सुधार, मतलब आपराधिक न्याय प्रणाली सुधार से संबंधित हो जाएगी। इसके बाद देख लेते हैं तो मलीमथ समिति की रिपोर्ट जो है आपराधिक न्याय प्रणाली सुधार के संबंधित है। यह समिति जो है 2000 में गृह मंत्रालय द्वारा गठित की गई थी, जिसने अपनी रिपोर्ट 2003 में सरकार को सौंपी। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस राज्य ने मार्च 2019 में maintenance of household registered bill पारित किया है? किसने पारित किया है? तो यह हो जाएगा यहाँ पे मिजोरम। कौन सा राज्य हो जाएगा? मिजोरम हो जाएगा। तो अवैध प्रवासियों पर नियंत्रण के लिए मिजोरम ने मार्च 2019 में maintenance of household registered bill पारित किया, मिजोरम। अगला है, जनवरी 2019 में आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए 10% कोटा लागू करने वाला पहला भारतीय राज्य बन गया। तो पहला भारतीय राज्य कौन सा है? तो वह है गुजरात। कौन सा हो जाएगा? गुजरात हो जाएगा। 2019 में आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए 10% कोटा लागू करने वाला पहला भारतीय राज्य गुजरात बन गया। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन जो है भारत के पहले लोकपाल का एक गैर न्यायिक सदस्य है? तो हो जाएंगे अर्चना राम समुद्रम। कौन हो जाएंगे? अर्चना राम समुद्रम। अर्चना राम समुद्रम यानी रामा सुंदरम भारत के पहले लोकपाल की एक गैर न्यायिक सदस्य वह सशक्त सीमा बल यानी एसएसबी की महानिदेशक बनने वाली पहली महिला थी। लोकपाल के अन्य गैर न्यायिक सदस्य दिनेश कुमार जैन, महेंद्र सिंह, इंद्रजीत प्रसाद गौतम। भारत के पहले लोका लोकायुक्त उच्चतम न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश पिनाकी चंद्र घोष हैं। विकल्प में दिए गए शेष सदस्य जो हैं न्यायिक सदस्य हैं। अगला क्वेश्चन है, बी आर अंबेडकर स्वतंत्र भारत के पहले मंत्री थे। कौन मंत्री थे? तो कानून मंत्री थे। कौन हो जाएंगे? कानून मंत्री हो जाएंगे। तो पहले कानून मंत्री कौन हो जाएंगे? भीमराव अंबेडकर। और रक्षा मंत्री देखेंगे तो बलदेव सिंह। और श्रम मंत्री हैं जगजीवन राम। कौन है? जगजीवन राम।
अगला क्वेश्चन है, भारत में संविधान, भारत के संविधान में अनुच्छेद की प्रविष्टि द्वारा पिछड़े वर्गों के लिए राष्ट्रीय आयोग एन सी बी सी का गठन किया गया। तो किसके तहत किया गया? तो हम लोग डायरेक्ट इसका आंसर देखते हैं। इसमें जो है आपका वो हो जाएगा तीन सौ अड़तीस बी के तहत। भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस बी के तहत प्रविष्ट द्वारा पिछड़े वर्गों के लिए राष्ट्रीय आयोग यानी एन सी बी सी का गठन किया गया। इस आयोग के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष एवं तीन सदस्य होते हैं। आगे देखेंगे दोस्तों, आगे भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में जनसंख्या के किसी समूह में बोली जाने वाली भाषा को लेकर विशेष प्रावधान किया गया है? तो यह है अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस। क्या हो जाएगा? अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस में जनसंख्या के किसी समूह में बोली जाने वाली भाषा के संबंध में विशेष प्रावधान किए जाने की शक्ति प्राप्त है। यदि किसी राज्य में पर्याप्त संख्या में लोग किसी भाषा को बोलते हैं और उसकी इच्छा हो कि वह उनके द्वारा बोली जाने वाली भाषा को मान्यता प्रदान की जाए तो इनकी अनुमति राष्ट्रपति प्रदान कर सकता है। किस अधिनियम द्वारा नस्ल, धर्म और राष्ट्रीय मूल के आधार पर भेदभाव को निषेध कर दिया गया था? तो हो जाएगा नागरिक अधिकार अधिनियम। क्या हो जाएगा? नागरिक अधिकार अधिनियम। इसके बारे में देख लेते हैं। तो अस्पृश्यता के प्रयोग और उसे बढ़ावा देने तथा अस्पृश्यता तथा उससे संबंधित मामलों के कारण उत्पन्न किसी भी प्रकार की निर्योग्यता को दंडित करने के उद्देश्य से उन्नीस सौ पचपन में अस्पृश्यता अधिनियम उन्नीस सौ पचपन बनाया गया था, लेकिन उन्नीस सौ छिहत्तर में इसे व्यापक संशोधन कर इसका नाम बदलकर नागरिक अधिकार संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचपन कर दिया गया। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद जो है एक जीएसटी परिषद की स्थापना से संबंधित है? तो हो जाएगा अनुच्छेद दो सौ उन्यासी ए। क्या हो जाएगा? अनुच्छेद दो सौ उन्यासी ए। आगे देखते हैं दोस्तों, आगे है आपका भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो सौ उन्यासी ए जीएसटी परिषद की स्थापना से संबंधित है। यह वस्तु एवं सेवा कर से संबंधित मुद्दों पर केंद्र और राज्य सरकारों को सिफारिश करने के लिए एक संवैधानिक निकाय है। निम्न में से कौन जो है भारत का पहला लोकपाल बना? तो वह है पिनाकी चंद्र घोष जी हैं। कौन है पिनाकी चंद्र घोष? इनके बारे में देखेंगे तो उन्नीस मार्च दो हज़ार उन्नीस को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने उच्चतम न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश न्यायमूर्ति पिनाकी चंद्र घोष को देश का पहला लोकपाल नियुक्त किया। लोकपाल का कार्यकाल जो है पदभार ग्रहण करने की तिथि से पाँच वर्ष तक होगा। विशेष विवाह अधिनियम उन्नीस सौ चौवन निम्नलिखित में से किसका समर्थन नहीं करता है? तो वह सख्त सगोत्र विवाह। कौन है? सख्त सगोत्र विवाह का यह समर्थन नहीं करता। इसके बारे में देखते हैं तो विशेष विवाह अधिनियम उन्नीस सौ चौवन जो है सख्त संगोत्र विवाह का समर्थन नहीं करता। इसे विशेष विवाह अधिनियम के अंतर्गत अंतरजातीय विवाह, आर्थिक धार्मिक विवाह, सांप्रदायिक सौहार्द को मान्यता प्रदान करने का प्रावधान है। अगला क्वेश्चन है, मोटर वाहन अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी के अनुसार से कम आयु के किसी भी व्यक्ति को बिना गियर के मोटरसाइकिल चलाने के लिए प्रशिक्षु का लाइसेंस नहीं दिया जाएगा, बशर्ते उस व्यक्ति की लिखित सहमति आवश्यक है जो प्रशिक्षु को देखरेख और जिम्मेदारी उठाता है। तो क्या हो जाएगा? अट्ठारह वर्ष से कम। ठीक है, इसके बाद देखेंगे तो मोटर वाहन अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी के अनुसार अट्ठारह वर्ष से कम आयु के किसी भी व्यक्ति को बिना गियर के मोटरसाइकिल चलाने के लिए प्रशिक्षु लाइसेंस नहीं दिया जाएगा, बशर्ते उसके लिए उस व्यक्ति की सहमति आवश्यक है जो प्रशिक्षु के अभिभावक का निर्वहन करता हो। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अधिनियम जो भारत सरकार द्वारा सार्वजनिक पदाधिकारियों के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोपों को जांच करने के लिए पारित किया गया था? तो वह है आपका लोकपाल एवं लोकायुक्त अधिनियम। लोकपाल और लोकायुक्त अधिनियम 2013 के प्रावधानों के तहत लोकपाल संस्था का गठन 2019 में किया गया था, मार्च 2019 में। और यह अधिनियम जो भारत सरकार द्वारा सार्वजनिक पदाधिकारियों के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोपों को जांच करने के लिए पारित किया गया, जिसका प्रथम अध्यक्ष के रूप में उच्चतम न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश पिनाकी चंद्र घोष को नियुक्त की गई है। लोकपाल के में एक अध्यक्ष और आठ सदस्यों का प्रावधान है। अगला क्वेश्चन है, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के अनुसार यदि दावे का मूल्य तक है तो जिला उपभोक्ता विवाद निवारण मंच में शिकायत दर्ज की जा सकती है। तो कितना मूल्य होना चाहिए? बीस लाख। दावे का मूल्य अगर बीस लाख है तो कहाँ पे शिकायत दर्ज की जा सकती है? तो जिला उपभोक्ता विवाद निवारण मंच में शिकायत दर्ज की जा सकती है। इसके इसके बारे में देख लेते हैं। तो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के अनुसार यदि दावे का मूल्य बीस लाख रुपए तक है तो जिला उपभोक्ता विवाद निवारण मंच में शिकायत दर्ज की जा सकती है। बीस लाख से अधिक और एक करोड़ तक की शिकायत राज्य आयोग के समक्ष, एक करोड़ से अधिक की स्थिति में शिकायत जो है राष्ट्रीय आयोग में की जा सकती है। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रतिभूति अपीलीय न्यायीकरण यानी एस ए टी की स्थापना किस वर्ष में की गई? तो की गई थी उन्नीस सौ बानवे में। कब? उन्नीस सौ बानवे में। भारत में प्रति प्रतिभूत अपीलीय न्यायाधिकरण भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के प्रावधानों के तहत स्थापित वैधानिक निकाय है। अगला क्वेश्चन, भारत के संविधान का कौन सा भाग जो है वित्त, संपत्ति और अनुबंध और मुकदमे से संबंधित है? तो हो जाएगा भाग बारह। भारत के संविधान का भाग बारह जो है वित्त, संपत्ति और अनुबंध और वाद से संबंधित है। में उल्लेखित कि सूर्यास्त के बाद और सूर्योदय के पहले किसी भी महिला को असाधारण परिस्थितियों को छोड़कर गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। तो क्या हो जाएगा? दंड प्रक्रिया संहिता के अनुसार। इसके अनुसार देखेंगे दंड प्रक्रिया संहिता में उल्लेखित है कि सूर्यास्त के बाद और सूर्योदय से पहले किसी भी महिला को असाधारण परिस्थितियों को छोड़कर गिरफ्तार नहीं किया जाएगा।
अगर भारत सरकार द्वारा विकलांगता अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? तो पारित किया गया उन्नीस सौ पंचानवे में। कब? उन्नीस सौ पंचानवे में। भारत सरकार द्वारा वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में विकलांगता अधिनियम पारित किया गया। विकलांग व्यक्ति से तात्पर्य ऐसे व्यक्तियों से है जो किसी चिकित्सा प्राधिकारी द्वारा या प्रमाणित किसी विकलांग से न्यूनतम चालीस परसेंट ग्रसित हो। निम्नलिखित में से कौन सा ऋणी को सम संपार्श्विक की कमी की समस्या को दूर करने में सहायता प्रदान करता है? उसके बारे में देख लेते हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा आपका स्वयं सहायता समूह। इसके में देखेंगे तो स्वयं सहायता समूह जो होता है ऋणी की समपार्श्विक की कमी की समस्या को दूर करने की सहायता प्रदान करता है। आगे है, इंदिरा गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस पार्टी ने निम्नलिखित में से किस वर्ष लोकसभा चुनाव में गरीबी हटाओ का नारा दिया था? तो ये दी थी उन्नीस सौ इकहत्तर में। कब? उन्नीस सौ इकहत्तर में। इंदिरा गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस पार्टी ने वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर के लोकसभा चुनाव में गरीबी हटाओ का नारा दिया। इस नारे का उपयोग पंचवर्षीय पांचवी पंचवर्षीय योजना में किया गया। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम में अधिनियमित किया गया। तो कब अधिनियमित किया गया है? तो उन्नीस सौ छियासी में। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में अधिनियमित किया गया कि उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम दो हज़ार उन्नीस में केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकार सी सी पी ए के गठन का प्रावधान है और इस अधिनियम में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी की जगह ली है। अगला क्वेश्चन है, पंजाब की पहली महिला मुख्य सचिव कौन थी? तो यह है विनी महाजन। कौन हो जाएंगी? विनी महाजन। पंजाब की पहली महिला मुख्य सचिव जो है विनी महाजन थी। इन्हें जून दो हज़ार बीस में मुख्य सचिव नियुक्त किया गया। सितंबर दो हज़ार इक्कीस के इनके स्थान पर अनिरुद्ध तिवारी को पंजाब का मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे जितना भारतीय अर्थव्यवस्था का टॉपिक था सारे टॉपिक को ख़त्म कर दिए हैं। जो विद्यार्थी उन वीडियो को नहीं देखे वे हमारे प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। इसके बाद जो अगला टॉपिक है आपका भारतीय भूगोल, भारत, भारत का भूगोल है, उससे संबंधित जो भी क्वेश्चन है सारे क्वेश्चन को मैं कराऊंगा। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा और अपने दोस्तों को भी ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद दोस्तों।